जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त एक मुस्कुराहट से जवाब देंगे कि आप सब ठीक हैं और आपके मुस्कुराते हुए चेहरे और दिल मुझे दिखने चाहिए ताकि लगे कि एक ऊर्जावान क्लास है और इस कक्षा से वो लोग जुड़े हुए हैं जिनके अंदर एक दम है अपने भविष्य को अपनी मेहनत के द्वारा बदलने का। सचिन कुमार, उपेंद्र, निधि, अंशी, ध्रुव तारा, शशिकांत, राहुल, शुभम, चंबल का डाकू, नवीन भैया का जख्मी छात्र, अरुण सागर, शिवेंद्र, सवनीस, अमर, अनिकांत, धर्मरेज, आरडब्ल्यूए की फौज, सारे साथियों का बहुत स्वागत है। और दोस्त, आज हम Practice set 10 पर पहुंच चुके हैं। Practice set 10 पर पहुंचने का मतलब है कि साथी हम लोग 25% अपना कार्य पूरा कर चुके हैं। बाकी के जो 25-25% के तीन चरण और है साथी, बहुत जल्दी हमारे पूरे हो जाएंगे। हम लोगों को उसके लिए एक विश्वास के साथ में, एक ताकत के साथ में सबसे बेहतरीन चीज़ जीएस में होती है उसका रिवीजन। वही साथी आपको बेहतर बनाएगा और आप एक अच्छा रिवीजन करते हैं या नहीं करते हैं ये सिर्फ और सिर्फ आप पर निर्भर करेगा। तो आज के इस Practice set को शुरू करने से पहले पिछले Practice set के पांच क्वेश्चन के आंसर आप सब देंगे और पाँच बटे पाँच स्कोर की एक उम्मीद आपसे रहेगी। कुछ साथी अभी से स्कोर लिखने लग गए हैं, ये गलत बात है भाई, ठीक है। पहले करने हैं स्कोर तब बताना है, ठीक है। पाँच बटे पाँच तो समझ में आता है, एक ने चार बटे पाँच लिख दिया है पहले ही, मतलब वो समझ गया कि मेरा कोई एक गलत होगा। ऐसा नहीं करना है। राक्षस जिसको दानव नृत्य भी कहते हैं, कहाँ का है साथी? भैया हिमाचल प्रदेश का है। कहाँ का है? ये आपका हिमाचल प्रदेश का है। मनोहरी सिंह का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध मैंने आपको बताया है कि भैया सैक्सोफोन से है। किससे है? सैक्सोफोन से इनका संबंध है। और सबसे नई शास्त्रीय भाषा कौन सी है? कुल कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है मैं आपसे पूछूं तो आप कहेंगे भैया छह शास्त्रीय भाषाएं हैं, जिसमें सबसे पुरानी आपका तमिल है और सबसे नई आपका उड़िया है। और उड़िया किस वर्ष जोड़ी गई जरा बताएं, तो उड़िया 2014 में जोड़ी गई। The sunset club किसकी पुस्तक है साथी? ये आपको बताया कि खुशवंत सिंह की पुस्तक है। किसकी? खुशवंत सिंह की पुस्तक है आपका the sunset club, Khushwant Singh. ग्यारहवा जो साथी मौलिक कर्तव्य है, आपको पता है सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। उस समिति में बारह सदस्य थे। उन्होंने साथी दंड का प्रावधान भी दिया आपका मौलिक कर्तव्यों को जोड़ते समय। और जब मौलिक कर्तव्यों की बात आती है तो हम लिखते हैं कि दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य बाद में जोड़ा गया, तो बाद में कब जोड़ा गया साथी? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य आपका छियासीवें संविधान संशोधन से, छियासीवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से 2002 में जोड़ा गया। बात क्लियर है? एक बार स्कोर देखना चाहेंगे। स्वतंत्र का स्कोर चार है, एक भाई का स्कोर छः आ गया है, संजय चार स्कोर पर है। इनके मत दिखाया करो, जो लगे ईमानदारी से उसी का स्कोर दिखाओ।
बोलेंगे जी कुणाल भाई चार पर हैं, बहुत बढ़िया। रेशमा पाँच पर हैं, आपका सिवाक पाँच पर हैं, बहुत तेज कमेंट्स जाते हुए रितेश पाँच पर हैं और पूनम आपका साथी चार पर हैं, अमित शुक्ला चार पर हैं। बहुत शाबाश साथी, पाँच पर अपने स्कोर को पहुंचाइए और आज के अच्छे से नोट्स बनाने के लिए एकदम से कमर कस के तैयार हो जाइए। पहला प्रश्न है, तैयम निम्न में से किस राज्य की धार्मिक कला शैली है? तैयम का संबंध किस राज्य से है, जो कि एक नृत्य शैली है, जिसको हम एक लोक नृत्य शैली भी कहते हैं। तो तैयम याद रख लेना भैया आपका, जिसको कई बार आपको परीक्षाओं में थेयम लिखा हुआ भी मिलेगा, तो परेशान नहीं होना है। ये केरल की एक शैली है। किसकी? केरल की। केरल की अन्य धार्मिक शैलियों की बात करें साथ ही कृष्णाट्टम है। अट्टम वर्ड तो आप जानते हैं ना, मैंने आपको बताया था अट्टम स्टैंड्स फॉर केरल। कृष्णाट्टम हो गया, चविट्टू नाटकामी हो गया आपका, चविट्टू क्या बोलेंगे, चविट्टू नाटकामी हो गया आपका साथी। तो यहाँ पर भी क्या आएगा, डबल टे आ गया, और डबल टे केरल की पहचान मैंने आपको बताई। ताल मड्डाले आपसे पूछे, ताल मड्डाले आपका सीपीओ में पूछा गया। ताल मड्डाले कहाँ का है साथी? तो ये केरल और कर्नाटक का है। क्या बोलोगे? केरल और क्या बोलेंगे, केरल और कर्नाटक का है। कल केरल को बोलते हैं हम, कल नाटक कर रही थी वो ताल पर, किस पर? ताल पर, ठीक है। एक साथी आपका बिल्लू पाठ होता है। बिल्लू पाठ कहाँ का है साथी? वो आपका केरल के साथ साथ तमिलनाडु का है। कहाँ का है? केरल। क्या बोलेंगे? कल। और तुम मिलने आना, क्या बोलेंगे? तुम मिलने आना, यानी बिल्लू, क्या बोलेंगे भैया यहाँ पर? कल तुम मिलने आना बिल्लू, तमिलनाडु। कल, कल तुम मिलने आना बिल्लू, ये कहाँ का है साथी? केरल का और साथ ही तमिलनाडु का है बिल्लू पाठ। क्या बोलेंगे जी? गलती नहीं करनी है। आगे आते हैं, मुझे कुछ नृत्य शैली या धार्मिक कला शैली आप गुजरात की बताएं। गुजरात का साथी कौन सा है? गुजरात का एक तो है गरोड़ा, क्या बोलेंगे? गरोड़ा और रासलीला, ठीक है। किसी का समय गुजर रहा था, गुजरात को हम क्या बोलते हैं? गुजरना। तो गुजर रहा था किसी का समय रासलीला में और कोई भी उसकी राह में रोड़ा नहीं बन रहा था, मतलब बीच में कोई नहीं आ रहा था। तो गरोड़ा और रासलीला गुजरात के हो गए आपका। आंध्र प्रदेश की बात करें साथी, आंध्र प्रदेश का रूट वर्ड क्या होता है हमेरा? हमेशा अंधा। अंधे आदमी को दिखता नहीं तो वो सुनेगा कथाएं। तो जो दो आपका डांस है, एक तो बुर्रा कथा धार्मिक कला शैली है, एक साथी आपका ओग्गू कथा, क्या बोलेंगे? बुर्रा कथा और ओग्गू कथा, ये कहाँ की हैं? ये आपका आंध्र प्रदेश की हैं। उत्तराखंड की बात करें साथी, आपका उत्तराखंड की धार्मिक कला शैली है रम्माण। क्या बोलोगे? रम्माण कहाँ की धार्मिक कला शैली है? उत्तराखंड की धार्मिक कला शैली है, गलती कभी नहीं करनी। रमान उत्तराखंड हो गया, कथा कहाँ से हो गई? अंधे से हो गई। गुजरात का गरोड़ा और रासलीला हो गए। यहाँ पर मैंने आपको बताया कृष्णाट्टम, चविट्टू नाटकामी हो गया आपका, ताल मड्डाले हो गया, और साथ ही आपका क्या हो गया? बिल्लू, बिल्लू पाठ हो गया। ये कहाँ के हैं? दोनों याद रखेंगे। क्या बोलेंगे?
केरल और तमिलनाडु के हो गए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। निम्न में से किस राज्य में बतुकम्मा नामक राज्य उत्सव मनाया जाता है? बतुकम्मा बोलेंगे अभी फटाफट से। उत्तर देंगे, कोई भी उत्तर के अलावा अतिरिक्त बात ना करे, उस साथी का कमेंट नहीं दिखना चाहिए भाई। दोस्त, उसको दिखाओ जो सही उत्तर दे। क्या बोलेंगे? निम्न में से किस राज्य में बतुकम्मा नामक राज्य उत्सव मनाया जाता है? तो बतुकम्मा कहाँ का है साथी आपका? तमिलनाडु, तेलंगाना। बतुकम्मा को हम बोलते थे बथुकम्मा। और बथु आ बथुआ सुना है आपने जो खेतों में होता है, अपना गेहूँ की फ़सल के साथ हो जाता है, खरपतवार है, उसके हम लोग रोटी बना लेते हैं, पराठे बना लेते हैं। तो जब पराठे बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं? बथुआ के तेल से बनाते हैं। क्या बोलेंगे? तेल से बना लूँ, क्या बना लूँ? बोनालू उत्सव हो गया। तेल से क्या बना लूँ? बथुआ के पराठे। तो क्या बोलेंगे? बोनालू हो गया आपका। और जब उसने पराठे बनाए तो पराठे कैसे बने? अलाई बलाई बने, उल्टे सीधे पराठे बना दिए। कैसे पराठे बनाए? अलाई बलाई। और साथ ही एक जतारा रूट वर्ड है, मेधराम जतारा। किसी में भी साथी आपका त्रा आए, जतारा हो गया आपका, जैसे नागोबा जतारा हो गया, क्या हो गया? नागोबा जतारा हो गया आपका, समक्का सरक्का जतारा हो गया, सारे के सारे पूछे गए हैं। समक्का सरक्का जतारा हो गया, तो जरा जतारा रूट वर्ड किस चीज के है? क्या बोलेंगे? जतारा। क्या जतारा? क्योंकि भाई उसने बथुआ के पराठे बना लूँ किसमें? तेल में। इस बात पर वो क्या हो गया? गुस्सा हो गया। गुस्सा हो गया, उसने बोला घी में बनाओ, तो अपना क्रोध जता रहा है वो, क्या अपना गुस्सा जता रहा है। क्या बोलेंगे? जतारा, मेदराम जतारा, नागोबा जतारा, समक्का सरक्का जतारा। अच्छा चलो, फिर उसने घी में भी बना दिए, उसने बात मान ली। अब बात मान ली तो पराठे रखने के लिए क्या चाहिए? क्या बोलेंगे भैया? दुन्ना पोथुला। दुन्ना समझते हो? दोने जो होते हैं, डोने कहते हैं जिसको आप। दुन्ना पोथुला पांडुंगा। दुन्ना पोथुला नाम याद रखें सिर्फ, पांडुंगा। ये कहाँ का है? ये भी भैया आपका तेलंगाना का है। कहाँ का है? तेलंगाना का है। तमिलनाडु की अगर साथी हम बात करते हैं, तुम जब मिलने आओगे तो क्या बोलेंगे? एक चित्र बना के लाना। क्या बना के लेके आओगे? बोलो भैया बना के लाएँगे एक चित्र। चित्राथी, ठीक है, और चित्राथी के साथ में आता है थाई पुसुम। और वो जो चित्र बनवा के लाओगे तुम, वो चित्र वाला कैसे बनाएगा? थाई पे रख के बनाएगा, थाई पे रख के। चित्र ऐसे ही तो बनते, थाई पुसुम। क्या बोलेंगे? थाई पुसुम आपका तमिलनाडु का हो गया। केरल से साथी आपका त्रिशूरपुरम, क्या बोलेंगे? त्रिशूरपुरम हो गया आपका। और निशांगधी नृत्य हो गया आपका, जो एक उत्सव भी है। क्या बोलेंगे? निशांगधी। ये कहाँ के हैं? केरल के। कैसे याद रखेंगे? क्या बोलेंगे?
केरल को कल बोलते हैं, ऐसे याद रख लेना, तेरे सर की कसम निशा, तेरे सर की कसम निशा, कल मैं कहीं नहीं गया। क्या बोलोगे? कल मैं कहीं नहीं गया। तेरे सर तेरे सर की कसम निशा, केरल मतलब कल, केल है। और उड़ीसा का होता है साथी रजपर्व, और दिशा पटानी रोज जाती है जिम, ठीक है, और बाली यात्रा, इसीलिए उसकी उम्र बाली लगती है, कम लगती है। रज पर्व और बाली यात्रा कहाँ के हैं साथी? ये हमारा उड़ीसा के हैं, और कभी भी गलती नहीं करनी है, रिवीजन करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। एक बार थम्स अप करके बता दो भैया, मजा आ जाता है इन ट्रिक्स में, कुछ तो भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाती हैं, बाकी आप रिवीजन करना होंगी याद। Speaking truth to power my alternative view नामक पुस्तक के लेखों का संग्रह है। स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर, क्या बोलेंगे? सच बोलना शक्ति के लिए, क्या बोलेंगे? स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर, शक्ति से सच बोलना। माई अल्टरनेटिव व्यू नामक पुस्तक किसकी लेखन का है? पी चिदम्बरम की पुस्तक है भैया, किसकी? पी चिदम्बरम की पुस्तक है। अरुण शौरी साथी, इनकी एक चर्चित पुस्तक है टू सेंट्स। क्या बोलोगे? टू सेंट्स एक चर्चित पुस्तक है, टू सेंट्स। यशवंत सिन्हा की अगर हम बात करते हैं साथी, इंडिया अनमेड पुस्तक है। क्या? इंडिया अनमेड पुस्तक है। और भारत के प्रमुख जो राजनीतिक लोग रहे हैं, जो आपका पॉलिटिक्स से संबंधित रहे हैं, उनकी रचनाएं ssc पूछता है। कुछ किताबें साथी मैं आपको बताने जा रहा हूं या आपसे पूछने भी जा रहा हूं, मुझे बताना आप लोग, प्रणब मुखर्जी की कौन सी बुक है? प्रणब मुखर्जी जो भारत के राष्ट्रपति रहे हैं, उनकी किताब साथी कौन सी है? प्रणब मुखर्जी की बुक, ठीक है। दूसरा मैं आपसे पूछूंगा साथी, आपका भारत के उपराष्ट्रपति रहे हामिद अंसारी की कौन सी चर्चित पुस्तक है? कोई एक पुस्तक आप मुझे बताएं, हामिद अंसारी की चर्चित पुस्तक कौन सी है? प्रतिभा पाटिल भारत की साथी आपका पहली महिला राष्ट्रपति रही, उनकी बुक का क्या नाम है? प्रतिभा पाटिल जी की बुक का क्या नाम है? शीला दीक्षित आपका साथी दिल्ली की चीफ मिनिस्टर रही थी, इनकी बुक का क्या नाम है? मनमोहन सिंह की बुक का साथी क्या नाम है? भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है। मनमोहन सिंह एलपीजी के दौरान कौन थे? ये आपका फाइनेंस मिनिस्टर थे, इनकी बुक का क्या नाम है? मेनका गांधी की पुस्तक का क्या नाम है? मेनका गांधी जी की पुस्तक का क्या नाम है? और साथ ही आपका कपिल सिब्बल, ठीक है, जो कि देश के प्रमुख वकील भी हैं और कांग्रेस के एक नेता भी थे, कपिल सिब्बल के साथी बुक का क्या नाम है बताएंगे जी। प्रणब मुखर्जी जी देश के राष्ट्रपति रहे, इनकी बुक का नाम है साथी आपका क्या बोलेंगे? इनकी बुक का नाम है थॉट्स एंड रिफ्लेक्शंस। क्या बोलेंगे भैया? इनकी किताब का नाम है थॉट्स एंड रिफ्लेक्शंस। बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, उम्मीद करूंगा इस बार की परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगी। Hamid Ansari citizen and society, Citizen and society book किसकी है साथी? आपका हामिद अंसारी की बुक है। Pratibha Patil rise India book इन्होंने लिखी है, राइज इंडिया बुक लिखी है। शीला दीक्षित माई टाइम, क्या बोलोगे? माई टाइम माई लाइफ, क्या बोलेंगे? My time, sorry, my time my life, ये बुक किसकी है आपका? ये शीला दीक्षित की। मनमोहन सिंह जी की बुक है changing India. Changing India book किसकी है? मनमोहन सिंह जी की है। Maneka Gandhi head and tails, heads and tails book किसकी है? वो मेनका गांधी की है। और कपिल सिब्बल की पुस्तक है आई विटनेस। क्या बोलेंगे? आई विटनेस, क्योंकि वकील हैं, कोर्ट में प्रयोग ही होता है वर्ड विटनेस, तो आई विटनेस किसकी है साथी आपका? वो कपिल सिब्बल की बुक है। ये पुस्तकें आपको पता होनी चाहिए। अगले प्रश्न पर आते हैं। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश, यानी कि कौन सा यूटी था जिसका साथी पॉपुलेशन डेंसिटी जो था, पॉपुलेशन डेंसिटी वो सबसे कम था। पॉपुलेशन डेंसिटी से मतलब समझते हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी से मतलब होता है प्रति वर्ग किलोमीटर में रह रहे व्यक्तियों की संख्या। प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने व्यक्ति रहते हैं, यही जनसंख्या घनत्व है। यानी एक वर्ग किलोमीटर, वर्ग तो आप जानते होंगे भुजा की घात दो, जी भैया, तो पर क्या बोलेंगे, पर स्क्वायर किलोमीटर में कितने पर्सन रहते हैं, पर स्क्वायर किलोमीटर में साथी how many persons residence, how many persons आपका साथी कितने व्यक्ति हैं जो रेजाइड करते हैं, रेजिडेंस रखते हैं, तो उनको हम कहते हैं आपका जनसंख्या घनत्व। तो ये सबसे कम कहाँ का है? तो कुछ साथियों ने लिखा, मेरे साथियों ने, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, यहाँ हर वर्ग किलोमीटर में, यानी इधर भी एक किलोमीटर, इधर भी एक किलोमीटर, इधर भी, इधर भी, तो इस वर्ग किलोमीटर में कितने, कुल छियालीस लोग रहते हैं और ये सबसे कम है। मैं आपसे पूछूं सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व किस यूटी का है? सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन डेंसिटी है पीडी, वो किसका है भैया? दिल्ली का है आपका। और दिल्ली का जनसंख्या घनत्व कितना है, कितने आदमी रहते हैं भैया? आदमी के ऊपर आदमी रहता है स्क्वायर किलोमीटर, क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे? ग्यारह हजार दो सौ सत्तानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर यहाँ पर रहते हैं। दूसरे नंबर पर आता है साथी आपका चंडीगढ़। चंडीगढ़ क्या बोलेंगे, ये सेकंड पर आता है। दूसरे पर कौन है? चंडीगढ़। लगभग वहां पर भी सत्तानवे हजार दो सौ के करीब व्यक्ति हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। अगर मैं राज्यों में पूछूं, राज्य में, स्टेट में साथी पीडी किसका ज्यादा है? स्टेट में जो जनसंख्या घनत्व है, स्टेट में जो जनसंख्या घनत्व है किस राज्य का सबसे ज्यादा, पहले और दूसरे स्थान पर बताएंगे।
स्टेट में जनसंख्या घनत्व पहले नंबर पर आता है बिहार, और जो पहले पर है उनकी स्थिति पता होनी चाहिए आपको। 1106 व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में, और दूसरे नंबर पर आता है वेस्ट बंगाल, इसमें साथी 1028 व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। तो यूटी में कौन है? पहले पर दिल्ली, दूसरे पर चंडीगढ़ है। स्टेट में पहले पर बात करें बिहार है, दूसरे पर आपका साथी कौन है? पश्चिम बंगाल है। यूटी में अगर हम बात करते हैं तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा हो ही गए। सबसे कम राज्यों में अगर हम बात करते हैं साथी, सबसे कम अगर हम राज्यों में बात करते हैं तो क्या आप मुझे बता पाएंगे सबसे ज़्यादा राज्यों में किस में निवास करते हैं आपका, ये कौन व्यक्ति बताएगा? सबसे कम, सबसे कम राज्य, ये पूछूं मैं आपसे, सबसे कम जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, पीडी है, किसमें? राज्य में। तो क्या उत्तर आएगा भैया? अरुणाचल उत्तर आ जाएगा। और अरुणाचल में कितने व्यक्ति रहते प्रति वर्ग किलोमीटर में, जरा बताएं, कितने साथी बता सकते हैं? अरुणाचल में बहुत सारे साथियों ने लिखा भैया सत्रह सत्रह सत्रह। मैं आपकी पीठ थपथपाता हूं साथी कि आप बेसिक जानकारी रखते हैं। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट। अंतर्राष्ट्रीय खेलों में लवलीना बोरगोहेन भारत में कौन से खेल का प्रतिनिधित्व करती हैं? लवलीना बोरगोहेन का संबंध किस खेल से है? और भारत की साथी ये तीसरी तीसरी बॉक्सर रही जो हमको ओलंपिक में मेडल दिलाई थी। कौन सी बॉक्सर रही है आपका? तीसरी बॉक्सर। तो बॉक्सर अर्थात ये मुक्केबाजी से संबंध रखती हैं। तो मैं मेरे मित्र आपसे पूछना चाहूंगा, इनसे पहले मैंने बोला ये तीसरी बॉक्सर है, तो इनसे पहले कौन दो बॉक्सर थे, जरा सोचने का प्रयास करें। तो भारत के लिए साथी अगर मैं ओलंपिक की बात करता हूं, ओलंपिक में, ओलंपिक में इंडियन बॉक्सिंग की अगर मैं बात करता हूं, इंडियन बॉक्सिंग का क्या परफॉर्मेंस आज तक रहा है, तो सबसे पहला मेडल जो बॉक्सिंग में हमको दिलाया वो विजेंद्र सिंह थे हमारे। क्या बोलोगे? विजेंद्र सिंह थे साथी हमारे। और विजेंद्र सिंह ने 2008 में हमको दिलाया था ब्रॉन्ज। क्या? ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने दिलाया था 2008 बीजिंग में, जहां पर आपका गोल्ड मेडल किसने जीता था? एसॉर्ट एट हिस्ट्री किसने लिखी थी आपका? पिस्टल में आपका सॉरी राइफल जो शूटिंग में, सॉरी शूटिंग में जो हमको गोल्ड दिलाया वो किसने दिलाया था? वो पहले पर्सन भी बने थे गोल्ड जीतने वाले। तो क्या बोलेंगे जी, नाम क्या आएगा उनका? आप सारे लोगों से पूछना चाहूंगा, अभिनव बिंद्रा जी हैं। ठीक है, दूसरे व्यक्ति बनी हमारी मैरी कॉम। दूसरे पर्सन कौन थे? मैरी कॉम थी। और मैरी कॉम ने जो मेडल जीता वो 2012 में जीता, और ये कांस्य पदक ही इन्होंने दिलाया था साथी। और मैरी कॉम की जो वेट कैटेगरी थी वो 51 केजी थी। और लवलीना बोरगोहेन बनी साथी हमारा थर्ड, कितने केजी में? 69 केजी में। और ये इन्होंने दिलाया 2020 के जो टोक्यो ओलंपिक थे, जो साथी हमारे हुए थे कहां पर? 2021 में टोक्यो में हुए थे। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इन्होंने कौन सा पदक दिलाया था? तो इन्होंने भी कांस्य पदक दिलाया। यानी बॉक्सिंग में हमको अब तक तीन कांस्य मिल चुके हैं। अगर लवलीना बोरगोहेन जी की बात हम करते हैं साथी, तो याद रख लेना लवलीना बोरगोहेन ही हैं जिन्होंने 2023, 2023 वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड जीता।
मुझे आप बताओ 2023 की वर्ल्ड चैंपियनशिप जो हुई, चैंपियनशिप जो हुई बॉक्सिंग के लिए, वो कहाँ पर हुई थी, कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो आप बोलेंगे 2023 भैया कभी नहीं भूलेंगे हम, न्यू दिल्ली में आयोजित हुई थी। साथ ही लवलीना बोरगोहेन जी से आपसे क्वेश्चन पूछे तो इनको खेल रत्न अवार्ड मिल चुका है या नहीं, यानी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड ये पा चुकी हैं या नहीं? तो आप कहेंगे जी भैया खेल रत्न अवार्ड इनको मिल चुका है 2021 में। और याद रख लेना ये आपका जो एशियन गेम्स हमारे हुए, एशियन गेम्स हुए 2023 में, उसमें क्या रही थी ये आपका ध्वजवाहक रही थी, यानी फ्लैग को लेकर के ये साथी आपका चली थी। क्या आप मुझे बता दोगे इनके साथ में मैंने इसी क्लास में बताया हॉकी टीम के कैप्टन कौन थी, इनके साथ में कौन साथी हॉकी टीम के कैप्टन, हॉकी टीम के कैप्टन कौन थी जो संयुक्त रूप से ध्वजवाहक बनी थी? तो आप बोलेंगे भैया इनके साथ संयुक्त रूप से ध्वजवाहक बनने वाली हरमनप्रीत सिंह थी। कौन? हरमनप्रीत सिंह। बहुत सारे साथियों का उत्तर आया। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्न में से किस नृत्य शैली में जटिलतम मेकअप कोड, पोशाक, फेस मास्क, सिर के परिधान और फेस चमकीले रंगों के चेहरे शामिल होते हैं? मतलब चेहरे को बहुत रंगा जाता है, ये कौन सा है साथी आपका? कथकली में ये होता है, कथक में, सत्रिया में या फिर ओडिसी में? बोलेंगे भैया कथकली में। मैं आपसे पूछूं कथकली किस राज्य का है साथी, तो आप कहेंगे कथकली भैया केरल का है। कहाँ का है? केरल का है। कथक कहाँ का है? वो यूपी का है। और इसी को साथी हम नटवरी डांस भी कहते हैं। नटवरी नृत्य भी किसका नाम है? वो कथक का है। सत्रिया की साथी हम बात करें, इसके लिए रिलेटेड एक याद रख लेना, इसमें बोर संगीत का प्रयोग होता है। बोर म्यूजिक का नाम है, ऐसा मत बोलना कि इस म्यूजिक से बोर हो जाते होंगे जी, नहीं जी, क्या बोलेंगे? बोर संगीत, बोर म्यूजिक का नाम है। ओडिसी, और ओडिसी का जो साथी अन्य नाम है, ओडिसी का जो अन्य नाम है वो है ओरिली। ओरिली नाम से किस डांस को जाना जाता है? भारत में साउथ ईस्ट का साथी कौन है? ओडिसी को ही हम ओरिली कहते हैं। अच्छा ठीक है, कथकली से रिलेटेड कुछ बताइए। जब साथी रंगों की बात आई आपका, जब रंगों की बात आई तो कथकली से कुछ चीजें याद रख लेनी है आपको कि कथकली में जो साथी होता है, पहली बात याद रख लेना, श्रृंगार जो होता है जिसको हम बोलते हैं वेशम। क्या बोलते हैं? वेशम। कितने प्रकार का होता है कथकली में श्रृंगार? पांच प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? पांच प्रकार का होता है, जिसमें साथी ए एक होता है आपका पाचा, दूसरा होता है साथी आपका काठी, क्या होता है? काठी होता है। तीसरा साथी आपका होता है थड़ी, चौथा आपका होता है भैया आपका चौथा होता है कारी, और पांचवा होता है मिनिकू। क्या? मिनिकू। तो भैया ये पांचों शब्द याद रखें जी भैया। इनसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है, मिनुकू शब्द दे देगा, थड़ी दे देगा, आपका कारी दे देगा, पाचा काठी दे के पूछ लेगा, कोई एक शब्द दे के कि इसका संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है। तो किस क्लासिकल डांस से आप कहेंगे कि भैया इसका संबंध कथकली से है। किससे? कथकली से। इसमें साथ ही आपका एक नायक होता है, नायक को हम कहते हैं, जो हीरो होता है उसको बोलते हैं पाचा।
एक होता है विलेन, नायक समझते हैं ना, हीरो, खलनायक होता है विलेन, खलनायक को इसमें बोलते हैं कथी। क्या बोलते हैं? कथी इसमें कहते हैं। और साथ ही इसमें याद रखेंगे आप लोग, कुल मुद्रा 24 होती है। क्या होती है? कुल मुद्रा कितनी होती है? कुछ कितने स्टाइल होते हैं? 24 होते हैं। और साथ ही कथकली का जो नृत्य का स्थान है, क्या बोलेंगे? जो थिएटर होता है, नृत्य स्थान मतलब जहां पर इसको किया जाता है, उस थिएटर को हम बोलते हैं कुट्टम पालम। क्या बोलते हैं? कुट्टम पालम उसको हम कहते हैं। कुट्टम पालम किसका नाम है? कुट्टम पालम, जहां पर कथकली को किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कुट्टम पालम, कुट्टम पालम कथकली पर याद रखेंगे। नायक कौन है? पाचा है। और खलनायक कौन है? साथी कथी है। कुल डांस फॉर्मेट होते हैं हमारे कितने? आपका 24 होते हैं। ओडिसी में मैंने बताए रंग कितने प्रकार के, जरा बताएं। ओडिसी में साथ ही रंग कितने प्रकार के मैंने आपको बताए, तो आप कहेंगे भैया ओडिसी में मैंने पांच प्रकार के रंग बताए, और पांच रंग वो किसको बताते हैं? जैसे उसमें से एक होता है आपका लाल रंग। क्या होता है? लाल रंग, जो किसको दिखाता है? आपका बुराई को दिखाता है। किसको? बुराई का प्रतीक है साथी आपका। पीला रंग दिखाता है आपका जितने भी सेंट हैं, जितनी भी वुमेन हैं, संत और महिलाओं को दर्शाता है। पीला रंग किसको साथी आपका किसको दर्शाता है? आपका संत और महिलाओं को। हरा रंग जो है साथी आपका वो दर्शाता है कुलीनता को, जो देव रूप होता है, नोबिलिटी जिसको हम कहते हैं कि कोई व्यक्ति कुलीन है, उसकी कुलीनता को दर्शाता है। सफेद जो दाढ़ी होती है इस रंग में, देखिए कितनी बड़ी बड़ी दाढ़ी होती है जी भैया, सफेद जो दाढ़ी होती है यानी जो वाइट बियर्ड होती है वो उच्चतर चेतना को दर्शाती है। किसको? उच्चतर चेतना यानी हायर कॉन्शियसनेस को दर्शाती है। ठीक है, ये कुछ प्रमुख रंग हैं जो आपको पता होने चाहिए। उच्चतर चेतना हायर कॉन्शियसनेस को दर्शाती है। खेलों को उद्योग का दर्जा देने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? बोलेंगे। खेलों को जिसने क्या दे दिया आपका साथी, एक इंडस्ट्री का फॉर्मेट दे दिया, एक इंडस्ट्री स्टेटस दे दिया, वो कौन सा राज्य है? मिजोरम, गोवा, गुजरात या फिर मेघालय। ऐसा करने वाला राज्य बना है मिजोरम। कौन? मिजोरम। साथ में यहां पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय कहां पर खुला है? भारत का पहला, भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय, नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी, क्या बोलेंगे? भारत की पहली नेशनल, नेशनल साथी sports university, national sports university ये कहाँ पर ओपन हुई है? तो आप कहेंगे भैया ये मणिपुर में खुला था 2018 में, और बहुत पूछा जाता मणिपुर में 2018, मणिपुर में भी पूछे कहाँ पर, तो साथी इम्फाल। क्या इम्फाल इसकी राजधानी है? आप जानते हैं यस और नो जानते हैं ना? इम्फाल किसकी राजधानी है साथी? आपका मणिपुर की राजधानी है। आगे आएंगे, किस वर्ष में सांची को यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसमें शामिल किया गया था? सांची एक क्वेश्चन मेरा बनेगा कि सांची कहाँ पर स्थित है, एक क्वेश्चन बनेगा मेरा यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में कितने साइट हैं, इंडिया की कितनी साइट हैं कुल, तो इंडिया की क्या बोलेंगे अभी वर्तमान में भैया बयालीस साइट हैं। और सांची जो कि एमपी में स्थित है, मध्य प्रदेश में स्थित है, इसको 1989 में यूनेस्को की आपका किसमें आपका विश्व धरोहर सूची में शामिल कर दिया गया। अच्छा, एमपी के और कौन कौन से स्थल हैं जो यूनेस्को में, ऐसे पूछ सकता है मध्य प्रदेश का कौन सा स्थल है जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल नहीं है, तो एमपी का ही साथी आपका आता है खजुराहो। खजुराहो को क्या यूनेस्को में शामिल किया गया? जी हाँ, खजुराहो जो कि एमपी में स्थित है, इसको साथी 1986 में शामिल किया गया। दूसरा साथी भीमबेटका की गुफाएं, भीमबेटका की, भीमबेटका जो रॉक संग्रहालय है, रॉक संग्रहालय है, भीमबेटका की जो गुफाएं हैं उसको कब शामिल किया गया? ये भी एमपी में है 2003 में। कब? 2003 में इसको भी शामिल कर लिया गया, 2003। ठीक है, तो कौन कौन से स्थल हो गए एमपी के? एक तो भीमबेटका हो गया 2003 का, एक साथी खजुराहो हो गया 1986 का, और सांची का स्तूप हो गया 1989 का। और सबसे ज़्यादा इन स्थलों में से कौन सी जगह पूछी जाती हैं? सबसे ज़्यादा पूछी जाएगी साथी आपसे महाबलीपुरम के स्मारक कहाँ पर स्थित हैं और किस वर्ष में शामिल हुए। महाबलीपुरम के जो साथी मॉन्यूमेंट्स ऑफ महाबलीपुरम हैं, महाबलीपुरम के, महाबलीपुरम के जो साथी स्मारक हैं, क्या बोलोगे? मॉन्यूमेंट्स ऑफ महाबलीपुरम, ये भैया 1986, सॉरी 1984 में, 1984 में। और ये कहाँ पर स्थित हैं आपका? ये भैया तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ पर? तमिलनाडु में स्थित हैं। दूसरे पूछे जाते हैं हम्पी, सबसे ज़्यादा हम्पी के जो साथी स्मारक हैं वो 1986 में। और हम्पी कहाँ पर है जरा बताएं किस राज्य में है हम्पी? तो आप बोलेंगे भैया कर्नाटक में है। तीसरा साथी आपसे पूछा जाएगा पट्टादकल के, पट्टादकल के जो समूह हैं, पट्टादकल के जो स्मारक समूह हैं वो किस राज्य में स्थित हैं? तो आप बोलेंगे भैया 1987, ये भी आपका कर्नाटक में स्थित है। और चौथा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बोध गया। क्या बोलेंगे? बोध गया जो साथी आपका बोधि मंदिर है, बोधि मंदिर है, ये किस राज्य में है आपका? तो आप कहेंगे भैया 2002 में शामिल हुआ, ये बिहार में है। कहाँ पर है? बिहार में है। क्या बोलेंगे? महाबलीपुरम के स्मारक 1984 तमिलनाडु में है। साथ ही आपका हम्पी जो कि कर्नाटक में स्थित है उसको 1986 में शामिल किया गया। पट्टदकल के समूह जो कि कर्नाटक में स्थित हैं 1987 में। और बौद्धि मंदिर कहाँ पर स्थित है? बिहार में, वो 2002 में। ये चार और साथ ही एमपी के जो तीन मैंने आपको बताए, खजुराहो, भीमबेटका और सांची। अगर मैं कहूँ इन बयालीस में से सात सबसे इंपॉर्टेंट हैं और इकतालीसवां बयालीसवां आप जानते ही हैं, ठीक है, इकतालीसवां बयालीसवां वो तो इंपॉर्टेंट है ही। आगे आएंगे, नेक्स्ट है, जनवरी 2024 तक की स्थिति के अनुसार कितने देश विश्व बैंक के सदस्य हैं? वर्ल्ड बैंक की बात हम कर रहे हैं साथी, तो सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगा वर्ल्ड बैंक के साथी कितने, सॉरी वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये आप मुझे बताएँ। वर्ल्ड बैंक की स्थापना जो कि साथी आपका 1944 में हुई, 1944 में, जिसकी वर्किंग शुरू हुई आपका, जिसने अपना कार्य शुरू किया कब, 1955 से। किस सम्मेलन से इसकी स्थापना हुई, कौन सा सम्मेलन है जो विश्व बैंक से जुड़ा हुआ है, उस सम्मेलन का नाम है ब्रेटन वुड्स सम्मेलन। क्या नाम है? ब्रेटन वुड्स सम्मेलन इसका नाम है। और हेडक्वार्टर वर्ल्ड बैंक का है साथी आपका वॉशिंगटन डीसी में। वॉशिंगटन डीसी साथी, सॉरी गलत वर्ड लिख गया, वॉशिंगटन, क्या बोलेंगे, वॉशिंगटन डीसी, जो कि आपका कहां पर है, यूएसए में मौजूद है। ठीक है, यूएसए में मौजूद है। कितने देश हैं इसमें साथी, 189 है। और एक सौ नवासीवां सदस्य कौन है, एक सौ नवासीवां सदस्य इसमें कौन है, वो नौरू है। कौन है, नौरू है इसमें। इसके अध्यक्ष मुझे दोस्त बताएं वर्तमान में अध्यक्ष कौन है वर्ल्ड बैंक के, वर्ल्ड बैंक के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, भारतीय अजय बंगा है। कौन है, अजय बंगा वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं, ये आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड बैंक की बात करें सबसे ज़्यादा शेयर किसके हैं, सर्वाधिक शेयर धारिता किसकी है, तो सबसे ज़्यादा शेयर जो है वो 16.81% के साथ में यूएसए है। मैं आपसे पूछूं साथी, विश्व बैंक का अन्य नाम क्या है, विश्व बैंक का अन्य नाम, विश्व बैंक का जो साथी अन्य नाम है, ठीक है, इसको आईएमएफ की जुड़वा बहन तो हम कहते ही हैं, अन्य नाम है इसका साथी आपका आईबीआरडी। क्या बोलेंगे, आईबीआरडी इसका अन्य नाम है। क्या बोलेंगे, आईबीआरडी इसका अन्य नाम है। तो मुझे बताएं जो साथी जानते हो कि वर्ल्ड बैंक के कितने ऑर्गन हैं, वर्ल्ड बैंक के, वर्ल्ड बैंक के कितने ऑर्गन्स हैं, कितने अंग हैं, तो याद रखेंगे कितने अंग हैं इसके, अंग हैं इसके पांच। कितने अंग हैं, पांच। एक है साथी आपका आईबीआरडी, आईबीआरडी है, ठीक है। दूसरा आपका आईडीए है, तीसरा आपका साथी आईएफसी है, ठीक है, आईएफसी, ठीक है। चौथा आपका साथी मीगा है, मीगा है। पांचवा आपका साथी इक्सिड है, क्या है, इक्सिड है। ये पांच अंग हैं, पांच संगठन हैं। अगर इनके फुल फॉर्म की बात करें तो इंटरनेशनल बैंक फॉर, लिख लेना आप अपनी कॉपी में, इंटर, या मैं लिख देता हूँ चलो, international, international bank for, IBRD का फुल फॉर्म बहुत पूछा जा सकता है, international bank for reconstruction, reconstruction and reconstruction and development. IDA की बात करें आपका अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी इसको बोलेंगे, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी इसको हम बोलेंगे। आईएफसी की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है, अंतर्राष्ट्रीय फाइनेंस, क्या बोलेंगे, फाइनेंस कॉरपोरेशन इसको हम बोलते हैं। मीगा की बात करें आपका मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी है, क्या बोलेंगे, multilateral multilateral investment guarantee agency है, investment investment guarantee investment guarantee agency है साथी आपका एजेंसी है, ठीक है। इक्सिड की बात करें, इंटरनेशनल सेंटर है एक, इंटर इंटरनेशनल इंटरनेशनल सेंटर एक आपका अंतरराष्ट्रीय साथी केंद्र है for settlement of for settlement for settlement of investment disputes, यानी निवेश को लेकर के कुछ भी विवाद है उसके छुटकारे के लिए है इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट्स। तो कितने अंग हो गए, आप संख्या कितनी लिखेंगे साथी कि वर्ल्ड बैंक के कितने अंग हैं, मैं आपसे पूछूँगा, क्या बोलेंगे, वर्ल्ड बैंक के कितने अंग हैं, तो आप बोलेंगे IBRD international bank for reconstruction and development, IFC international finance corporation, IDA आपका investment sorry international development agency, एक साथ ही आपका बनेगा ICSID international centre for international centre for settlement of investment disputes, एक MIGA multilateral investment guarantee agency होगा, ठीक है। आगे आते हैं, ये पाँच अंग हैं इसके और पाँचों अंग पूछ लेता निम्नलिखित में से कौन सा वर्ल्ड बैंक का अंग नहीं है, वर्ल्ड बैंक का अंग नहीं है, ओके। राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद अट्ठावन किससे संबंधित है, बताएँगे एक बार। सर जी हमने छह पढ़ा है, बेटा आपने गलत पढ़ लिया है कहीं, छह छह आपने उसके पढ़ लिए होंगे, किसके, यूएन के, यूएन के पार्ट होते हैं, ऑर्गन होते हैं, तो छह रटा रखता है बच्चा कि एक स्टेटिक में एक आता है, पूछा जाता है उसके छह होते हैं, वो यूएन है मेरे दोस्त। सर जी लिख के पढ़ाइए, हैं। <laughs> राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद अट्ठावन किससे संबंधित है, किससे संबंधित है? राष्ट्रपति की निर्वाचन की रीति, प्रेसिडेंट के इलेक्शन प्रोसीजर से संबंधित है, या ओथ से संबंधित है, या क्वालिफिकेशन से संबंधित है, या राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है। तो किससे संबंधित है? क्वालिफिकेशन से संबंधित है आपका अनुच्छेद अट्ठावन। अट्ठावन में बताई गई हैं साथ ही आपका योग्यताएँ। क्या बताई गई हैं अट्ठावन में? योग्यताएँ। भूलनी नहीं है आज के बाद, अक्सर हमेशा याद कराता हूं तुम्हें, वर्षों याद हो कराते कराते हो गए कि राष्ट्रपति के अनुच्छेद तीस साल पुरानी ट्रिक है, पुराने समय से अध्यापक इसी को पढ़ाते हैं। राष्ट्रपति के अनुच्छेद क्या हैं, क्या बोलेंगे भैया, कहाँ से कहाँ तक याद करते हैं, क्या बोलेंगे भैया? हम शुरू करते हैं आपका बावन से, आर्टिकल बावन से, आप मत भूलना आर्टिकल बावन, तिरपन आर्टिकल आपका साथी फिर आएगा चौवन, बताओ कितने आर्टिकल तक पढ़ते हैं? पचपन, छप्पन, सत्तावन, और इनको फुलफिल करो अपनी कॉपी में, अट्ठावन, उनसठ, साठ और इकसठ तक इसको हम पढ़ते हैं, आर्टिकल इकसठ तक, ठीक है? क्या बोलेंगे? बोलेंगे भाई फटाफट से बोलेंगे। आर्टिकल बावन, गुरुजी बुक के नाम हिंदी में भी लिखवाएं। बेटा पेपर में इंग्लिश में बुक का नाम आएगा और उसका हिंदी वर्जन नहीं पूछेगा। चेंजिंग इंडिया को एग्जाम में भी चेंजिंग इंडिया ही देगा। ऐसे आप यहाँ कमेंट लिखेंगे ना, इनको पढ़ाना नहीं आता, बुक के नाम हिंदी में नहीं लिखते हैं, पेपर में भी ऐसे ही पूछा जाएगा। आप ये बेशक मान लें कि मुझे पढ़ाना नहीं आता, तो अगर आपको इतना भी लिखना नहीं आता कि चेंजिंग को चेंजिंग में लिखना है तो बड़ी दिक्कत की बात है। मेरे लिए फिर शर्म की बात है कि मैं ऐसे छात्रों को पढ़ा रहा हूँ जो चेंजिंग को हिंदी में नहीं लिख सकते। मैसेज तो बहुत अच्छा लिख देते हो, खाना खाया कि नहीं खाया, उसमें खाने को के एच ए एन ए लिख देते हो, चेंजिंग को चेंजिंग अपनी कॉपी में नहीं लिख पा रहे हो, गलत बात है मेरे भाई। क्या बोलेंगे? आर्टिकल बावन कहता है पकानी कोका दुयो दसम। क्या बोलेंगे? पकानी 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 कोका <laughs> पकानी कोका, कोई कोई कॉमेडियन आ जाता है क्लास में यार। दुयो दुयो दसम, क्या बोलेंगे? दुयो दसम होता है। क्या होता है? पकानी कोका दुयो दसम। तो पैसे क्या होता है? पद। किसका पद होता है? राष्ट्रपति के पद के बारे में कहां पर बताया गया है? यानी कि पोस्ट ऑफ प्रेसिडेंट को साथी किसमें बताया गया है? बावन में बताया गया है। तो आपका तिरपन कहता है कि राष्ट्रपति जो है वो कार्यकाल कार्यपालिका का साथी क्या होगा? प्रमुख होगा। लेकिन क्या वास्तविक प्रमुख होता है? क्या बोलेंगे? नहीं जी, वास्तविक तो भैया एग्जीक्यूटिव चीफ जो है हकीकत में तो प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। आपका चौवन में क्या बताया गया है? निर्वाचन को बताया गया है। आपका साथी इलेक्शन को बताया गया है। किसको? इलेक्शन को बताया गया है। और आपका पचपन में साथी कोटा को बताया गया है, यानी कि मैनर ऑफ इलेक्शन को बताया गया है, मैनर ऑफ इलेक्शन को बताया गया है, मैनर ऑफ इलेक्शन को। का से साथी क्या आता है? कार्यकाल आता है। टर्म्स बताई गई हैं, टेन्योर बताया गया है। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? पाँच वर्षों का होता है। ये इसकी टर्म्स हैं। दूसरे आता है आपका दोबारा राष्ट्रपति हमारे देश में बन सकता है या नहीं? एक व्यक्ति एक बार राष्ट्रपति बन गया, क्या बोलेंगे आपका दोबारा योग्यता नहीं, सॉरी दोबारा निर्वाचन, री इलेक्शन की बात की गई है। बोलो भैया यस और नो, एक व्यक्ति एक से ज्यादा बार देश में प्रेसिडेंट बन सकता है या नहीं? अट्ठावन में योग्यता बताई गई है, क्वालिफिकेशंस, यही क्वेश्चन था हमारा। क्या बोलेंगे? क्वालिफिकेशंस हैं, भारत का नागरिक हो, दिवालिया ना हो, कितनी आयु चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए? जैसे क्या बोलेंगे आपका मिनिमम थर्टी फाइव एज चाहिए, कम से कम राष्ट्रपति बनने के लिए उम्र क्या है? पैंतीस वर्ष। उनसठ में आपका साथी दशाएं बताई गई हैं, कंडीशंस बताई गई हैं, राष्ट्रपति के पद के लिए कंडीशंस क्या होंगी। शपथ यानी कि अफर्मेशन को बोलूं मैं या ओथ बोलूं, ये सिक्सटी में बताया गया है। और महाभियोग, क्या बोलेंगे? महाभियोग जिसको इंपीचमेंट बोलते हैं। सारे दोस्त बताओ कि महाभियोग का प्रयोग क्यों होता है?
महाभियोग का प्रयोग क्यों होता है? ठीक है, महाभियोग का प्रयोग क्यों होता है? राष्ट्रपति यदि संविधान का उल्लंघन कर रहा है और महाभियोग की प्रक्रिया को हमने कहाँ से लिया? यूएसए से लिया है। और ये कैसी प्रक्रिया है? एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है, एक सेमी जुडिशियल प्रोसेस है। क्या बोलेंगे? एक सेमी जुडिशियल प्रोसेस है। ठीक है बेटा, तुम हिंदी वालों ना सुनो, ज़्यादातर चीज़ें हम हिंदी में लिखते हैं। आप इंग्लिश वाले बच्चों के लिए सोचिए, मैं नोट्स देख रहा हूँ, मेरे पास कई बच्चे निरंतर नोट्स भेज रहे हैं, वो मतलब इस पूरी क्लास को कन्वर्ट कर लेते हैं इंग्लिश में। कन्वर्ट करने का मतलब है कि वो रिसर्च भी करते हैं। कोई वर्ड अगर छूट जाए, आप नहीं जानते हो तो प्लीज़ उसको आप लोग, इंटरनेट आपको इसीलिए मिला था कि आप चीज़ों को पढ़ाई में अपनी में उसको योगदान में ला पाए। इंटरनेट आपको इसलिए नहीं मिला था कि आप मलाइका और अरोड़ा की रील्स देखें, ठीक है, वो इसलिए आपको मिला था कि आप जो चीज़ें सर्च नहीं कर पा रहे हैं, जिन चीज़ों के बारे में समझ नहीं है उसके बारे में रिसर्च करें, तो उसका वो उपयोग करो जो आपको होना चाहिए, क्योंकि आप अभी स्टूडेंट हैं। तो क्या बोलेंगे पद से लेकर के महाभियोग के ये, फिर से बोलो एक बार आंख बंद करके, पकानी कोका दुय दशम राष्ट्रपति का पद है, फिर कार्यपालिका का वो प्रमुख होगा, साथ ही नी से निर्वाचन होगा, दी से दू से क्या होता है आपका साथी पकानी कोका, दू से क्या होता है आपका दोबारा निर्वाचन होगा, योग्यताएं होंगी, और दसम यानी कि उसके लिए क्या बताई गई हैं, कंडीशंस बताई गई हैं, फिर ओथ बताया गया, फिर आपका साथी इंपीचमेंट को बताया गया है। इसके अलावा कुछ और बताऊं, जो पार्डनिंग पावर्स हैं, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति, क्या बोलते हैं, पार्डनिंग पावर्स, क्षमादान किस में बताया गया है? क्षमादान मैं आपको एक दिन समझाऊंगा, अभी हम राष्ट्रपति पर चलेंगे, दो तीन दिन राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पूरा खत्म करेंगे। तो क्षमादान किस में बताया गया है? आर्टिकल बहत्तर में बताया गया है। राष्ट्रपति अध्यादेश लेकर के आ सकते हैं, अध्यादेश बोले तो ऑर्डिनेंस लेकर के आ सकते हैं। ये क्या दी गई हैं? ये साथ ही आपका पार्डनिंग पावर्स दी गई हैं, पार्डनिंग पावर्स दी गई हैं यहाँ पर। और अध्यादेश यानी ऑर्डिनेंस, राष्ट्रपति क्या बोलेंगे, एक ऑर्डिनेंस लेकर के आ सकते हैं। ये किस आर्टिकल में कहा गया है? अध्यादेश लेकर के आ सकते हैं, तो राष्ट्रपति का अध्यादेश 123 के अनुसार आता है। एक साथ ही आता है सुप्रीम कोर्ट को जो सलाह देते हैं, एडवाइस देते हैं, ये एडवाइस टू सुप्रीम कोर्ट, ये आर्टिकल 143 है। क्या है ये? आर्टिकल आई लव यू है, ठीक है, 143। अध्यादेश जो होता है साथी, अब एक क्वेश्चन पूछूंगा आपसे, अध्यादेश कब लेके आते हैं? तो आप लोगों को पता है कि देश में कानून बनाने के लिए संसद है, और संसद में साथी क्या होता है कि कानून को पारित किया जाता है, कोई भी अधिनियम आएगा किसके माध्यम से आता है? संसद के द्वारा। लेकिन जब संसद काम ना कर रही हो, तो संसद काम ना कर रही हो तब साथी आपका ऑर्डिनेंस आता है। क्या आता है? ऑर्डिनेंस आता है। और दोबारा संसद की कार्यवाही जब शुरू होगी तो वो ऑर्डिनेंस काम करेगा या नहीं करेगा? क्या वो ऑर्डिनेंस आजीवन के लिए आ जाता है? या कितने लोग बता सकते हैं राष्ट्रपति द्वारा या राज्यपाल द्वारा लाया गया अध्यादेश कितने दिनों तक प्रभावी रहता है?
मैक्सिमम अधिकतम बताना है तो अधिकतम जो होगा ये अध्यादेश six months and six week, छः महीने आपका क्या बोलेंगे, छः महीने और उसके बाद में साथी आपका छः सप्ताह के अंदर उसको पारित कराना होता है, तो उसकी मैक्सिमम, क्योंकि दो सदन के बीच में छः महीना का गैप हो सकता है, उसके बाद सदन की क्रिया चलेगी तो छः वीक के अंदर, तो छः महीने प्लस छः वीक, छः महीने प्लस छः वीक के लिए साथी सिक्स मंथ जितने भी लिख रहे हैं गलत लिख रहे हैं, अरे सिक्स मंथ्स का तो गैप ही हो जाता है दोस्त आपका संसद के बीच में, छः महीने कैसे हो जाएगा? क्या पहले ही दिन पारित करा लेंगे संसद की कार्रवाई शुरू होते ही? क्या लिखना है आज के बाद छः महीने और भैया आपका छः वीक तक अध्यादेश किसी का भी हो वो लागू रहेगा। आगे आते हैं, भारतीय संविधान के भाग पाँच में शामिल है, क्या है बताएँगे। भाग पाँच में अभी हमने साथी पढ़ा था भाग चार में डीपीएसपी हैं, और साथी फिर भाग चार में आपका साथी आता था कि ए में हम यदि बात करते थे तो मौलिक कर्तव्यों तक हम पढ़ चुके थे कि ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, उनको याद भी हमने किया। अब बात करेंगे आपका क्या बोलेंगे, भारतीय संविधान के भाग पाँच में क्या शामिल है। भाग पाँच कितने से कितने आर्टिकल तक है बताएँ। आर्टिकल बावन से लेकर के एक सौ इक्यावन तक है। हमारी अगली कुछ कक्षाओं में लगभग चार पाँच क्लासेस में आर्टिकल एक सौ इक्यावन तक हम कवर करेंगे। धीरे धीरे हम चल रहे हैं क्रम से। तो राष्ट्रपति अभी बताया किस आर्टिकल में है, आर्टिकल बावन में है, तो ये तो भाग पाँच में आ जाएगा, जी आएगा। राज्यपाल, प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, ये बात आर्टिकल एक सौ तिरपन में है, तो क्या ये आ जाएँगे? नहीं आएँगे जी। संसद आ जाएगी क्या? संसद आर्टिकल 79 में आती है, जी भैया बिल्कुल आएगी। संघ की जो न्यायपालिका है ये साथी आपका सुप्रीम कोर्ट की बात करें आर्टिकल 124 आ जाएगा क्या? जी हाँ। भारत के जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हैं, ये साथी आर्टिकल 148 में है, तो ये भी आ जाएँगे, ये भी आ जाएँगे साहब, ये भी आ जाएँगे, राज्यपाल वाले नहीं आएँगे। तो क्या बचा? दो तीन और चार। क्या बोलेंगे? दो तीन और चार, दो तीन और चार। अब हम इन पर बात करेंगे धीरे धीरे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित या उससे जुड़े मामलों से संबंधित है, जो राष्ट्रपति के चुनाव या उपचुनाव के बारे में बताता है? उनहत्तर है, सत्तर है, इकहत्तर है या फिर अड़सठ है? क्या होगा भैया? आर्टिकल इकहत्तर है जो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति से संबंधित किसके बारे में बताता है? किसके बारे में बताता है? चुनाव के बारे में बताता है। बहुत सारे साथियों का उत्तर था। अब आते हैं उपराष्ट्रपति के साथ ही उन तीस वर्षों पुरानी ट्रिक्स पर। उपराष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति के जो आर्टिकल्स हैं, क्या ट्रिक है उसकी? उसका क्या बोलेंगे, किस आर्टिकल से शुरू होती है कौन बताएगा? उसका निकास, उसका उसका निकास, उसका निकास और साथ ही सनी होता है। क्या होता है? उसका निकास सनी होता है। उपराष्ट्रपति का पद उप से क्या होता है? भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो वाइस प्रेसिडेंट के बारे में बताता है? ये है साथी आपका आर्टिकल तिरसठ। तो ये क्या है आपका तिरसठ है, ये साथी चौसठ है, ये पैंसठ है, ये छियासठ है, ये सड़सठ है, ये अड़सठ, उनहत्तर और सत्तर और इकहत्तर में मैंने बता ही दिया कि इनके चुनाव से। से होता है साथी सभापति। सभापति किसका अध्यक्ष होता है बताएँगे कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करता है, ठीक है। ये आपका सभापति के बारे में कहाँ पे बताया गया? चौसठ में बताया गया। पैंसठ में साथी आपका कार्य वर्किंग बताई गई है। छियासठ में आपका साथी इलेक्शन अर्थात निर्वाचन अभी लिखवाया था। और कार्यकाल कितने वर्षों के लिए होता है उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट? वाइस प्रेसिडेंट की हम बात कर रहे हैं। वाइस प्रेसिडेंट कितने वर्षों तक रहते हैं? भैया पाँच वर्ष ही इन्हीं का होता है कार्यकाल। समय होगा साथी आपका, समय से मतलब है आपका कि अगर पद खाली हो जाए तो कितने समय में रिक्ति पूरी होगी। और आपका नी से फिर आ गया आपका निर्वाचन हो जाएगा आपका, यानी निर्वाचन को लेकर के जो शर्तें हैं और अर्हता। 69 तक याद करिए, निर्वाचन की अर्हताओं की बात फिर आ जाती है। तो क्या बोलेंगे, हमारे यहाँ पर महत्वपूर्ण है, सबसे इंपॉर्टेंट है तिरसठ और साथ ही आपका चौसठ और साथ ही आपका छियासठ, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, उपराष्ट्रपति से पूछा जाता है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, आगे आएँगे नेक्स्ट। भारत में जब संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है, अभी बताएँ किस अनुच्छेद में है महाभियोग, जरा बताएँ। आर्टिकल इकसठ में है भैया, यूएसए से हमने इस प्रोसेस को लिया है। ये एक सेमी जुडिशियल प्रोसेस है, एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया है, अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। क्या बोलेंगे, ये किसके द्वारा आरोप लगाया जाता है? मंत्रिपरिषद आरोप लगाएगी या साथ ही आपका केवल लोकसभा आरोप लगा सकती है या संसद का कोई भी सदन। बहुत सारे साथियों का उत्तर सी आता हुआ, बहुत सारे साथियों का उत्तर सी आता हुआ, संसद का कोई भी सदन इस आरोप को लगा सकता है। तो आपसे मैं पूछूँ, इंपीचमेंट प्रोसेस जो होता है साथी, यानी कि आपका जो महाभियोग लगाया जाता है, तो आप सब लोगों ने बोला कि महाभियोग भैया किसी भी सदन में लगाया जा सकता है। एग्री हैं इस बात पर। तो और क्या जरूरी चीजें हैं महाभियोग लगाने के लिए साथी, क्या बोलेंगे, ये कब लगता है? जब संविधान का उल्लंघन हो। क्या हो जाए? संविधान का साथी पालन ना हो रहा हो, डिसओबे हो रहा हो आपका किसका, भारत के कॉन्स्टिट्यूशन का संविधान के उल्लंघन अगर यदि हो रहा है तो इंपीचमेंट महाभियोग लगाया जाएगा। जो इसका प्रस्ताव आएगा, जो प्रपोजल आएगा, उसके लिए कितना साथी बहुमत चाहिए? टू थर्ड मेजोरिटी उसके लिए चाहिए सदन की, ठीक है। कितना? दो तिहाई बहुमत उसके लिए चाहिए। नोटिस कितने दिन पहले दिया जाता है राष्ट्रपति को? नोटिस कितने दिन पहले दिया जाएगा? चौदह दिन पहले। क्या बोलेंगे? चौदह दिन पहले नोटिस दिया जाता है। और साथ ही जो हस्ताक्षर होंगे, हस्ताक्षर जो साइन करते हैं लोग कि भैया महाभियोग के लिए हम तैयार हैं, उपस्थित जो सदन में सदस्य हैं, उपस्थित जो मेंबर्स हैं, यानी कि प्रेजेंट में जो मेंबर्स हैं, उनका मेंबर्स का एक बटे चार साइंड होना चाहिए, ठीक है। क्या कभी महाभियोग लगा है? ठीक है, महाभियोग कभी लगा है या नहीं लगा है बताएँगे। किसी पर महाभियोग चलाया गया तो आप बोलेंगे भैया सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश पर एक बार चलाया गया था, मुख्य न्यायाधीश पर।
सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? आपका साथी वी रामास्वामी थे। वी रामास्वामी पर ये एक बार चला था, लेकिन ये भी क्या हो गया था आपका? लोकसभा में असफल हो गया था। लोकसभा में क्या हो गया था? असफल ये हो गया था, यानी जिस सदन में पहले ले जाया जाएगा उसके बाद दूसरे सदन में ले जाया जाएगा, ठीक है। वहां पर क्या हो गया था? ये असफल हो गया था। आगे आएंगे, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? कौन सा है जिसको नियुक्त राष्ट्रपति करता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, जी हाँ। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हाई कोर्ट के जो जज होते हैं, जी हाँ। लेकिन इसके लिए वो कंसर्न करेंगे उस स्टेट के गवर्नर से, उस राज्य के राज्यपाल से भी साथ ही सलाह मशवरा करेंगे। राज्य चुनाव आयुक्त को क्या इनके द्वारा? नहीं जी, ये तो राज्यपाल द्वारा, गवर्नर द्वारा नियुक्त किए जाते हैं राज्य चुनाव आयुक्त, ठीक है। क्या बोलेंगे? राज्य के जो चुनाव आयुक्त, लेकिन अगर मुख्य चुनाव आयुक्त की बात होती तो राष्ट्रपति ही करते, तो एक से अधिक हो जाएगा। आप मुझे बताएं और किस किस की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति? तो गवर्नर पूछ ले आपसे साथी, गवर्नर अर्थात राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? तो भी हम कहेंगे भैया आपका भारत के भारत के राष्ट्रपति करते हैं। मैं पूछ लूं फाइनेंस कमीशन के जो अध्यक्ष हैं, वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं, उनको कौन साथी आपका नियुक्त करता है? मैं आपसे पूछूं किसी सीएम की नियुक्ति हो, जैसे दिल्ली के सीएम की नियुक्ति होगी साथी आपका दिल्ली का सीएम हो या यूटी का कोई भी सीएम होगा तो कौन करेंगे? आपका साथी राष्ट्रपति करेंगे। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य दो चुनाव आयुक्त जो होते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी जो दो अन्य होते हैं, यानी कि दो दो अदर कमिश्नर होते हैं, उनकी भी नियुक्ति। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? पीएम की राष्ट्रपति करेंगे आपका साथी। और महान्यायवादी जिनको अटॉर्नी जनरल हम कहते हैं, क्या बोलते हैं? अटॉर्नी जनरल उनको हम कहते हैं महान्यायवादी। और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर, हम कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, क्या बोलेंगे? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जिसको कैग हम कहते हैं, इन सब की नियुक्ति भी कौन करते हैं आपका? वो राष्ट्रपति करते हैं। कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। बोलेंगे अभी फटाफट से, राष्ट्रपति करते हैं। बहुत शानदार, बहुत गजब। कुछ साथी तो आर्टिकल्स भी लिख रहे हैं, ऊपर दिखाएं कमेंट क्या किया बच्चे ने, क्या बोलेंगे? बोलेंगे अभी फटाफट से। बहुत शानदार, बहुत गजब, बहुत गजब। भैया उच्च न्यायालय का तो राज्यपाल करेगा ना, ये हैं गोलू यादव। गोलू यादव दोस्त करते हैं कौन? आपका राष्ट्रपति ही करते हैं, लेकिन इसमें राज्यपाल की आपका परामर्श शामिल होता है, ना कि राज्यपाल सीधे नियुक्त कर देंगे उनको, परामर्श से करेंगे। भारत के राष्ट्रपति को चुनने के लिए कौन मतदान कर सकता है? राष्ट्रपति का जो चुनाव होगा, अब मुझे बताएंगे राष्ट्रपति का निर्वाचन जो हुआ साथी आपका पकानी कोका, सोच लीजिए, समय ले लीजिए एक बार, पे का नी कोका दियो दसम, पे का नी, नी कौन से नंबर पर आया? तीसरे पर आया। नी से निर्वाचन किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति का निर्वाचन बताया गया है? आप सबसे मेरा क्वेश्चन है।
तो प्रधानमंत्री मतदान कर सकते हैं, केवल लोकसभा के सदस्य मतदान कर सकते हैं, केवल राज्यसभा सदस्य मतदान कर सकते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या बोलेंगे? उपरोक्त में से कोई भी मतदान नहीं कर सकता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। चौवन बहुत सारे साथियों ने बताया, आर्टिकल एकदम ठीक है। देखो, जो राष्ट्रपति का साथी चुनाव होता है, इलेक्शन होता है, वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, इनडायरेक्ट तरीके से होता है, अप्रत्यक्ष रूप से होता है। जो इसमें मेथड यूज होता है वो कौन सा है साथी आपका? वो मेथड है आपका एकल संक्रमणीय मत। कौन सा है? एकल संक्रमणीय, एकल संक्रमणीय मत का प्रयोग इसमें होता है। इलेक्टोरल कॉलेज जिसको हम बोलते हैं, इसका प्रयोग होता है। और साथ ही चुनाव जो होता है वो बैलेट पेपर से होता है, ना कि ईवीएम से। बैलेट पेपर से चुनाव होता है। अच्छा, भाग कौन-कौन लेते हैं? तो भाग लेने वाले में साथी आपका याद रख लेना, लोकसभा के सदस्य सभी भाग ले सकते हैं, यस और नो। बोलेंगे भैया लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के जितने भी हमारे सदस्य हैं, ठीक है, राज्यसभा के सदस्य और विधानसभाओं के सदस्य। कौन कौन सी विधानसभाओं के सदस्य हैं? जहां पर विधानसभा है, जैसे साथी दिल्ली में है, जैसे दोस्त आपका पुडुचेरी में विधानसभा है, जैसे साथी आपका क्या बोलेंगे कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में विधानसभा है। पहले जम्मू एंड कश्मीर नहीं होता था, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर क्या था, पहले राज्य था, तो उसको यहाँ काउंट करते थे आपका राज्य की विधानसभा में। पहले हम करते थे विधानसभाएं दिल्ली और पुडुचेरी की भी, लेकिन अब तो जम्मू कश्मीर भी क्या बन गया, यूटी बन गया, ठीक है। तो राज्यसभा के कौन से सदस्य भाग नहीं लेंगे? बारह भाग नहीं लेंगे, ठीक है। लोकसभा के जो दो सदस्य नामांकित होते थे, आपका मनोनीत होते थे, वो भाग नहीं लेंगे। तो आप कहेंगे मनोनीत सदस्य भाग नहीं ले सकते, जिनको साथी आपका क्या बोलेंगे, जिनको आपका क्या बोलेंगे मनोनीत किया गया है, यानी कि नॉमिनेटेड जिनको हम बोलते हैं, क्या बोलेंगे, जो आपका मनोनीत सदस्य हैं, जिनको साथी क्या किया गया है आपका मनोनीत, सॉरी नॉमिनेटेड नहीं, आपका क्या बोलेंगे इनको, मनोनीत सदस्य को जो अपॉइंट किए गए हैं, जो अपॉइंटेड मेंबर्स हैं, मनोनीत हैं, वो भाग नहीं ले सकते, मनोनीत भाग नहीं लेंगे। ये बात लिख लो, क्या बोलेंगे आपका मनोनीत नॉमिनेटेड जो है साथी आपका, वो भाग नहीं लेंगे। और कोई बात बचती है? जी हाँ, राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित मुझे बताएंगे जो प्रस्तावक हैं, जो लोग प्रपोजल्स पेश करेंगे, उनकी संख्या कितनी होनी चाहिए? पचास, ठीक है। जो अनुमोदक होंगे, जो अप्रूवर्स होंगे, अप्रूवर्स की संख्या कितनी होती है, वो भी पचास। नहीं तो कल तुम चुनाव ना लड़ लोगे। और ये पचास कौन होते हैं? ये सांसद, यानी पचास सांसद तो ये कहने को तैयार हो कि जी हाँ ये चुनाव लड़े, तो आपको तो पचास सांसद नहीं कहेंगे, आप चुनाव नहीं तो कल हाँ आपको कह सकते हैं, जब आप सदन में रहेंगे, किसी पार्टी के पक्ष में आप रहेंगे, तो क्या बोलेंगे, अनुमोदक क्या होंगे, पचास होंगे, ये याद याद रखेंगे, कोई भी गलती नहीं करेगा। और साथ ही याद रख लेना, दो तरह के बैलेट पेपर होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा के जो बैलेट पेपर होते हैं राज्यसभा के, वो ग्रीन कलर का, ग्रीन कलर का आपका मतपत्र होता है, ग्रीन कलर का। और जितने भी विधायक होंगे, जो विधानसभा के सदस्य होते हैं, उन सब के लिए होता है पिंक कलर का। किसने का? गुलाबी रंग का, गुलाबी रंग का साथी आपका मतपत्र होता है। तो राष्ट्रपति के चुनाव में विधानसभा के सदस्यों द्वारा किस रंग के मतपत्र का प्रयोग किया जाता है? गुलाबी। लोकसभा के सदस्यों के द्वारा किसका? तो आप कहेंगे हरे रंग का। किसका? हरे रंग का प्रयोग होता है। निम्न में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जा सकती है? आप लोग बताएँ मुझे एक बार, क्या कालिदास का मालविकाग्निमित्र? नहीं जी, ये तो प्रेम कहानी है, ये तो एक प्रेम कहानी है। मैं आपको बताऊंगा प्रिंस जो पुस्तक है इसमें स्टेट के बारे में विचार दिए गए हैं कि राज्य कैसा होना चाहिए, उसका राजा कैसा होना चाहिए, एक प्रजा पालक को किस तरह का होना पड़ेगा, ये सिद्धांत। राज्य किन आदर्शों पर चलता है, राज्य में कौन से आदर्श होने चाहिए, जो कार्यपालक है राज्य का उसमें कौन से आदर्श होने चाहिए। तो ये रचनाएं, ये जो साथी आपका मूल सिद्धांत है, किसमें शामिल किए गए हैं? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, जिसका विषय भी क्या है, इसका सब्जेक्ट भी क्या है? कौटिल्य का अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र पर आधारित नहीं है, किस पर है? राजनीति पर आधारित है। किस पर है? बोलेंगे अर्थशास्त्र पुस्तक किस पर आधारित है? ये भी राजनीति, अर्थात राज्य कैसा हो, राजा कैसा होना चाहिए, उसका प्रजा के लिए क्या धर्म है, ये सब बताया गया। कौटिल्य के अन्य नाम बताना साथी, कौटिल्य के अन्य नाम मुझे बताएं। कौटिल्य के अन्य नाम है दोस्त आपका, एक तो विष्णुगुप्त मैं जानता हूँ, क्या बोलेंगे? विष्णुगुप्त मैं जानता हूँ। एक आप बोलेंगे भैया, एक आप बोलेंगे इनके पिता चणक और माता चणकेश्वरी के नाम पर चाणक्य भी है, आचार्य चाणक्य, जिन्होंने साथी अखंड भारत का निर्माण किया। मैंने आपको बताया भारत के चार हिस्से, अठारह सौ तिरानवे आपका अफगानिस्तान, उन्नीस सौ सैंतालीस पाकिस्तान, साथ ही आपका 1935 अधिनियम के द्वारा म्यांमार और 1971 में स्वतंत्र हुआ बांग्लादेश, ये चारों भारत का हिस्सा हैं। और ये जो इन्होंने अखंड भारत बनाया था, ये अखंड भारत इन्होंने ये जो बनाया, इनके शिष्य कौन थे? चाणक्य के शिष्य कौन थे जरा बताएं, जिनके द्वारा उन्होंने ये सपना पूरा किया। तो शिष्य हैं उनके कौन? आपका चंद्रगुप्त मौर्य। क्या बोलेंगे? चंद्रगुप्त मौर्य, जो कि मौर्य वंश के संस्थापक थे। चंद्रगुप्त मौर्य इनके शिष्य हैं और ये गुरु थे चंद्रगुप्त मौर्य के। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध, मतलब तीन तरीकों के आधार पर राजधर्म की स्थापना की। सहिष्णुता समझ रहे हैं, यानी कि आपका सबके प्रति एक प्रेम की जो भावना है, ऐसे नहीं कि आप किसी एक पक्ष का सोच के रखें। टॉलरेंस, जेनरसिटी, लोगों के प्रति उदार होना और साथ ही कंपेशन के आधार पर ये थे सम्राट अशोक। मैं आपसे पूछूं सम्राट अशोक का संबंध किस धर्म से है, तो आप कहेंगे भैया जो मौर्य वंश हुआ, मौर्य वंश हुआ, उस मौर्य वंश का जो संस्थापक है वो थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य। कौन थे?
चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में गद्दी पर कौन बैठा? इनका बेटा बिंदुसार बैठा। कौन बैठा? बिंदुसार बैठा। और बिंदुसार के बाद में गद्दी पर कौन बैठा? तब अशोक बैठे। कौन बैठे? अशोक बैठे। ये बात आपको पता होनी चाहिए। जैसे साथी अशोक का गद्दी का वर्ष भी आपको पता होना चाहिए, दो सौ उनहत्तर बीसी से लेकर के 232 बीसी। मैं आपसे पूछूँ, सम्राट अशोक ने कुल कितने वर्षों तक शासन किया था? महान अशोक सम्राट ने। तो आप बोलेंगे अशोक, महान सम्राट अशोक का जो जन्म हुआ वो 304 बीसी में हुआ। इनके साथी जो फादर हैं वो बिंदुसार थे। इनके पिता कौन है? वो बिंदुसार हैं। इनकी साथी आपसे पूछूँ मैं, माता कौन थी? तो आप बोलेंगे इनकी माता का नाम था सुभद्रांगी। क्या नाम था? माता का नाम था सुभद्रांगी। शुरुआत में ये भी राज्य विस्तार और सीमा विस्तार के लिए काम करते थे, लेकिन एक युद्ध, कलिंग के युद्ध ने इनके जीवन को बदल दिया। कलिंग युद्ध के द्वारा इनका जीवन बदल गया। बहुत सारे साथियों ने लिखा सैंतीस वर्ष। UP triple S C PAT ने पूछा था सम्राट अशोक का शासनकाल कितने वर्षों का रहा? सैंतीस वर्षों का शासनकाल रहा। आगे आएँगे। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? अशोक के नामोल्लेख को लेकर के अहरोरा में, ब्रह्मगिरी, सारनाथ में या फिर गुर्जरा अभिलेख में। क्या बोलेंगे? गुर्जरा अभिलेख साथी कहाँ से प्राप्त हुआ है? अगर मैं आपसे पूछूँ तो आप कहेंगे गुर्जरा अभिलेख की अगर हम बात करें भैया तो ये किस राज्य से प्राप्त हुआ? ये मेरा क्वेश्चन है आप लोगों से। ए ए ए ए ए, बहुत सारे साथियों का उत्तर। गुर्जरा के अलावा साथी आपसे पूछ ले, मास्की से भी इसका नाम प्राप्त हुआ, उदय गोलान से भी इनका नाम प्राप्त हुआ, उदय गोलान अभिलेख आपसे पूछ ले, नेटूर आपसे पूछे, नेटूर से भी क्या नाम इनका प्राप्त होता है, ठीक है। गुर्जरा अभिलेख जो कि एमपी में है, अहरोरा साथी आपका यूपी में है, ब्रह्मगिरी आपका साथी कर्नाटक में है और सारनाथ आपका कहाँ पर है, यूपी में है, ठीक है। ऐसे ही अशोक के अभिलेखों से अन्य प्रश्न पूछे जाते हैं। मुझे बताओ सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को किसने खोजा? अशोक के जो साथी आपका अभिलेख थे, जो इंस्क्रिप्शंस थे, उनको किसने सबसे पहले खोजा? क्या बोलेंगे, क्या नाम है व्यक्ति का? भैया 1750 की बात है और बहुत सारे साथी अभी लिख रहे होंगे जेम्स प्रिंसेप एकदम से गलत हो जाएँगे, जो साथी लिख रहे होंगे टी फैंथेलर वो एकदम से सही होंगे। खोजा टी फैंथेलर ने। पूछे अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा, तो आप बोलेंगे भैया 1837 में जेम्स प्रिंसेप नामक यूरोपीय ने पढ़ा। किसने? जेम्स प्रिंसेप नामक यूरोपीय ने पढ़ा। और अशोक के अभिलेखों में से प्रमुख प्रश्न बनता है कि अशोक के शिलालेखों की संख्या कितनी है। अशोक के कुल साथी जो शिलालेख हैं, यानी कि जो रॉक इंस्क्रिप्शंस हैं या रॉक एडिक्ट जिनको हम कहते हैं, उनकी संख्या चौदह है जो रॉक पर लिखे गए। जो साथी पिलर एडिक्ट हैं, जो स्तंभों पर खंबे बना करके लिखे गए, उनकी संख्या सात है। और साथ ही जो केव एडिक्ट है, जो गुहा लेख है, जो गुफाओं में लिखे गए, उनकी संख्या कितनी है? उनकी संख्या तीन है। इसमें से कुछ चर्चित से प्रश्न भी बनते हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूँ, कुछ चर्चित प्रश्न भी बनते हैं इनके अभिलेखों को लेकर के कि गिरनार अभिलेख कहाँ पर स्थित है, राज्य की स्थिति पूछेगा। गिरनार अभिलेख ये दोस्त कहाँ पर स्थित है? तो गिरनार अभिलेख आप कहेंगे कि ये भैया आपका सौराष्ट्र में मौजूद है। सौराष्ट्र जो कि कहाँ पर पड़ता है आपका गुजरात में, ये अभिलेख स्थित है गुजरात में। कालसी अभिलेख पूछे आपसे, कालसी तेरा काल आ जाएगा अगर तूने उत्तर सही नहीं दिया। उत्तराखंड में, कहाँ पर? उत्तराखंड में। धौली और जौगढ़ बहुत पूछे जाते हैं। धौली आप प्रीवियस ईयर देखेंगे, शायद हर वर्ष प्रश्न पूछा जाए, धौली और जौगढ़ कहाँ पर हैं? वो साथी आपका उड़ीसा में है। कहाँ पर है? उड़ीसा में। एर्रागुड़ी आपसे पूछे, एर्रागुड़ी अभिलेख जो कि दक्षिण भारत का है, कहाँ का है? आंध्रा का है, आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, आंध्र प्रदेश का है। नेक्स्ट, आंध्र प्रदेश का, ये आपको कम से कम पता होने चाहिए। कलिंग युद्ध का विवरण हमको प्राप्त होता है। अशोक अशोक के जो शिलालेख हैं उनकी संख्या साथी चौदह है, लेकिन उनमें सबसे चर्चित आता है आपका, जब हम उड़ीसा का वर्णन पढ़ते हैं तो एक तो जो सेकंड अभिलेख है, जो सेकंड इंस्क्रिप्शन है उनका, उस दूसरे अभिलेख में उन्होंने जिक्र किया है किसका? दक्षिण राज्यों का। किसका? दक्षिण राज्यों का जिक्र किया है। और एक अभिलेख आता है आपका साथी कौन सा, जिसमें दक्षिण राज्य है, उड़ीसा के बारे में बात है, और वो है तेहरवा शिलालेख। कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ बताएं? कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ? 261 बीसी में हुआ। अभी मैंने आपको बताया कि सम्राट अशोक दो सौ उनहत्तर बीसी में गद्दी पर बैठे, यानी उनकी गद्दी पर बैठने के किस वर्ष में ये हुआ? तो आप कहेंगे आठवें वर्ष में। किस वर्ष में? आठवें वर्ष में ये हुआ। किस रिवर के किनारे हुआ? क्या बोलेंगे? नदी थी साथी आपका दया नदी के किनारे, दया नदी के किनारे। जो शासक था विरुद्ध में वो कौन था? शासक कौन सा था आपका? क्या बोलेंगे? पद्मनाभ के विरुद्ध ये युद्ध हुआ। और पद्मनाभ कहाँ का शासक था? वो साथी कलिंग का शासक था। कलिंग वर्तमान में कहाँ पर है साथी? कलिंग वर्तमान में कहाँ पर है? वर्तमान में दोस्त आपका उड़ीसा में स्थित है। और इस कलिंग की साथी जो उस टाइम पर कैपिटल थी, राजधानी थी, वो क्या थी? तो कलिंग की राजधानी थी आपका तोसली। क्या राजधानी थी कलिंग की? तोसली। कारण बहुत सारे बताए जाते हैं कि इसने सुंदर हाथी, मजबूत हाथियों के लिए युद्ध किया, कुछ कहते हैं इसने अपनी प्रेमिका के लिए युद्ध किया, कुछ कहते हैं इसने साम्राज्य विस्तार के लिए युद्ध हुआ। और यही युद्ध है जिसने क्या कर दिया, अशोक का हृदय परिवर्तन कर दिया। और फिर अशोक किस धर्म की तरफ आपका मुड़ गए थे बताएंगे जरा। अशोक, महान अशोक का जो हृदय परिवर्तन कर दिया, इसीलिए इनको महान कहते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि जिस व्यक्ति ने इतनी हत्याएं की हों, एक लाख व्यक्ति कलिंग के युद्ध में, तो फिर अशोक महान क्यों है? हम उनको महान क्यों कहते हैं अगर उन्होंने इतनी हत्याएं कर दी? दरअसल में उसके बाद का जो उनका जीवन बदला, और यहाँ तो उन्होंने आठ साल तो साथी आठ साल तो यहाँ पर उन्होंने साम्राज्य विस्तार के लिए बिताए। आप ही लोगों ने मुझे बताया कि उनका सैंतीस वर्ष का शासनकाल, बाकी के उनतीस वर्ष जो उनके कार्य उन्होंने इस देश या इस दुनिया के लिए किए, जो शांति का वो साथी आपका दूत बने, वो कार्य उनके महान बनाते हैं। क्या बोलेंगे? कार्य उनके महान बनाते हैं। मौर्य काल में एग्रोनोमई अधिकारी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? एग्रोनोमई अधिकारी का संबंध किससे था? बताएँगे। एग्रोनोमई अधिकारी कहाँ से थे? सुरेश सुरेश पूछ रहे हैं, कोमल आप कहाँ से हो? दोस्त, ये वहीं से हैं जहाँ से आपकी सिस्टर हैं, जहाँ से आपकी बहन है, ये वहीं से हैं। अगर तुम्हारी बहन से कोई पूछे और उसको कोई पढ़ने ना दे तो उत्तर मत दिया करो, किसी के बातचीत मत किया करो, प्लीज़। तुम्हारा मन मचलता होगा, मैंने माना ये जवानी की अवस्था है, लेकिन दोस्त अपने मन को नियंत्रण में रखना है। मन को नियंत्रित रखोगे तो दुनिया में बहुत दूर तक, बहुत आगे तक जाओगे, नहीं तो फिर बाकी दुनिया के जैसे हो ही जाओगे। तो ये आपको डिसाइड करना है कि आपको बाकी दुनिया, खराब दुनिया के जैसा होना है या अपने आप को एक बेहतरीन इंसान बनाना है। तो सिलेक्शन एक तरफ और अपने मन पर नियंत्रण एक तरफ। पढ़ना है तो बहुत ध्यान लगा के पढ़ना है। क्या बोलेंगे? एग्रोनोमी ये मार्ग निर्माण से संबंधित था। मार्ग निर्माण के अलावा, रोड कंस्ट्रक्शन के अलावा, रिवर कंस्ट्रक्शन, नदी और साथ में कृषि भूमि के लिए ये अधिकारी था। इसके अलावा साथी ये जानकारी हमको मिलती है इंडिका पुस्तक से। मैं आपसे पूछूँ, इंडिका को किसने लिखा है? इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक साथी आपका मेगस्थनीज हैं। क्या बोलेंगे? मेगस्थनीज हैं। कौन है? मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज ने जो इंडिका को लिखा, इंडिका क्या बताता है? मौर्य प्रशासन को बताता है, जो मौर्यंस एडमिनिस्ट्रेशन था चंद्रगुप्त मौर्य का, उसको बताता है। और इसी में साथी कितने अधिकारी हमको पता चलते हैं? दो अधिकारी पता चलते हैं। एक तो हो गए साथी आपका एग्रोनोमी, एग्री मतलब एग्रीकल्चर, कृषि, नदी, मार्ग, और इसके अलावा जो अधिकारी था उसका नाम था एरिस्टोनोमोई। क्या? एरिस्टोनोमोई, जो किसके लिए था? आपका व्यापार के लिए था। किसके लिए? बिजनेस को ये देखता था अधिकारी, ठीक है, एरिस्टोनोमोई। एक साथी इसमें पूछा जाता है आपका सीता किसको कहते थे मौर्य काल में? भूमि को कहते थे। तो जो सीता अध्यक्ष होता था, एक सीता अध्यक्ष होता था, सीता अध्यक्ष होता था आपका कृषि अधिकारी। कौन होता था? एक आपका जो साथी एग्रीकल्चर ऑफिसर होता है, कृषि अधिकारी होता था। एक साथी इसमें पुरोहित होता है अधिकारी। पुरोहित मौर्य काल में वो कौन से पद पर था? वो मुख्य पुजारी था। पूजा के अधिकार सिर्फ उसके प्राप्त थे, मतलब उसी को वो अधिकार थे। मुख्य पुजारी था आपका, और एक था आपका धर्माधिकारिन। क्या बोलेंगे? धर्माधिकारिन के पास कौन सा, ये धर्माधिकारिन पोस्ट था, ये एक जुडिशियल ऑफिसर था, एक न्यायिक अधिकारी था। क्या था ये? एक न्यायिक अधिकारी था।
न्यायिक अधिकारी था। तो ये कुछ प्रमुख अधिकारी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे आइए। वर्तनिक गतिविधि का परिणाम है जो कि टेक्टोनिक, टेक्टोनिक समझते हैं जो प्लेट्स के कन्वर्जेंस से बनी हो। वुलर झील है साथ ही आपका बारापानी झील है, डल झील है या फिर आपका लोकटक झील होगी। तो कौन सी है जो साथी टेक्टोनिक एक्टिविटी की है? अगर मैं कहूं आपको हिंट दूं कि वो भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। तो वुलर झील कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है। बारापानी झील आपसे पूछे कभी भी तो आप कहेंगे भैया मेघालय में है। कहाँ पर है? मेघालय में स्थित है। डल झील की अगर बात करूं जम्मू कश्मीर में है साथी, और लोकटक झील ये आपका मणिपुर में है। क्या बोलेंगे? ये आपका मणिपुर में है। तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? वुलर झील है, ठीक है। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, इस बात को याद रखेंगे। क्या बोलेंगे? ये आपका मीठे पानी की, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। और जो सबसे बड़ी झील का कॉन्सेप्ट आए तो उसकी लंबाई आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे बड़ी झील जिसकी साथी आपका अगर मैं लंबाई की बात करूं ये 16 किलोमीटर है, ठीक है, 16 किलोमीटर है। और इसका जो स्रोत है, जो सोर्स है, वो स्रोत है इसका आपका क्या बोलेंगे? झेलम रिवर। क्या बोलेंगे? किसकी? कि जो पानी आता है वो कहाँ से आता है? वुलर झील में झेलम झील आपका कहाँ से? झेलम नदी से आता है। वुलर झील कहाँ पर आई? आपका जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर की अन्य झील कौन कौन सी हैं? जम्मू कश्मीर के साथ ही आपका अन्य जो लेक हैं, अन्य जो झील हैं वो कौन कौन सी हैं? तो जम्मू कश्मीर में कभी नहीं भूलेंगे, एक तो डल झील ही हो गई आपका ऑप्शन सी, एक साथ ही आपका नागिन झील हो गई, क्या हो गई? नागिन झील हो गई। एक साथ ही आपका मानसबल झील मत भूलना। मानसबल लेक कहाँ की झील है? तो ये कहाँ की है? जम्मू कश्मीर की है, ठीक है। लोकटक झील से बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है साथी, क्या बोलेंगे? लोकटक झील ये नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी झील है। आपसे पूछे उत्तर पूर्व की नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी झील, तो उत्तर पूर्व की सबसे बड़ी झील, अब ssc नॉर्थ ईस्ट की झील से प्रश्न पूछने लग गया है। उत्तर पूर्व की ये सबसे बड़ी झील है आपका नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, और दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क इसी में है। बताएं जी क्या नाम है? दुनिया का एकमात्र तैरता नेशनल पार्क, एकमात्र जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है आपका, एकमात्र तैरता जो साथी फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, क्या बोलेंगे? जो भैया यहाँ पर फ्लोटिंग नेशनल पार्क है वो कौन सा है? तो आप बोलेंगे उसका नाम है भैया आपका काबुल लामजाओ। कहाँ पर है? मणिपुर में। काबुल, काबुल लामजाओ नेशनल पार्क है जो कि कहाँ पर स्थित है? लोकटक झील में, जगह जगह पर पानी में है, इसीलिए उसको तैरता हुआ हम कहते हैं। केबुल लामजाओ है, केबुल लामजाओ।
तशोमगो झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित एक हिमनद झील है? क्या बोलेंगे? जो कि आपका एक ग्लेशियल झील है, यानी कि एक ग्लेशियर से बनी हुई है। तो क्या बोलेंगे? मेघालय, पंजाब, सिक्किम या गुजरात? तो तशोंगो कहाँ की है साथी? आपका सिक्किम की झील है, सिक्किम की झील है आपका। मेघालय की अगर हम बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट एक उमियम झील को हम याद रखेंगे। नॉर्थ ईस्ट की झील भाई इंपॉर्टेंट मार्क करना, मेघालय, क्या बोलोगे? नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी झील है भैया मैं याद रखूंगा। पंजाब की आपकी हरिके वेटलैंड, आपका हरिके झील है। गुजरात की साथी आपका क्या बोलेंगे? लखोटा झील, क्या बोलेंगे? लखोटा झील कहाँ की है? वो गुजरात की है। मैं आपको कुछ साथी बताने वाला हूँ नॉर्थ ईस्ट की इंपॉर्टेंट लेक्स, ठीक है, जो भारत के, जो भारत के उत्तर पूर्व के हिस्से में है। नॉर्थ ईस्ट की साथी जो इम्पोर्टेंट लेक्स हैं वो कौन-कौन सी हैं, जो महत्वपूर्ण झील हैं, उनसे क्वेश्चन किन कहाँ कहाँ से बन सकता है। एक पूछेगा सिलोई झील भारत के किस राज्य में है, सिलोई लेक भारत के किस राज्य में है? तो सिलोई लेक आपका दोस्त कहाँ पर है? नागालैंड में है। कहाँ पर है? नागालैंड की एक प्रसिद्ध झील है। आपसे दोस्त पूछेगा आपका पालक झील कहाँ पर है? तो पालक आपका साथी क्या है? पालक की सब्जी खा के मजे आ गए, मिजोरम में है। क्या बोलेंगे? मिजोरम में है। तीसरी झील आपसे पूछेगा चंदूबी झील कहाँ पर है? तो चंदूबी दोस्त आपका असम की झील है। कहाँ की? असम की झील है। और चौथा आपसे पूछे सांगेतसर झील कहाँ की है? क्या बोलेगा? सांगेतसर झील का संबंध किस राज्य से है? तो आप बोलेंगे अरुणाचल। ये चार पांच महत्वपूर्ण झीलें मैंने आपको बताई। सिख मणिपुर की आपका लोकटक तो मैंने आपको बताई ही, वो तो इंपॉर्टेंट है ही साथी। याद में ये जो मेघालय की उमियम है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तसोमगो सिक्किम की आपकी, सिलोई कहाँ की? नागालैंड की, पालक साथी मिजोरम की, चंदूबी असम की और सांगतेश्वर आपका अरुणाचल की है। ये याद रख लेनी है सबको, ठीक है, गलती नहीं करेंगे। आगे आएंगे। हुंडरू जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? बोलेंगे भैया फटाफट से, क्या बोलते हैं? हुंडरू जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? दामोदर, सोन नदी, महानदी या स्वर्णरेखा? हुंडरू जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? हुंडरू बोलेंगे तो हुंडरू पहली बात तो मुझे बताइए किस राज्य में है। राज्य आप बताएंगे तो आप कहेंगे भैया ये स्वर्णरेखा नदी पर है। और हुंडरू की अगर मैं बात करता हूँ, हुंडरू की अगर हम बात करें साथी, ये कहाँ पर है आपका? रांची में है। और रांची कहाँ पर है दोस्त आपका? झारखंड में ये स्थित है। क्या बोलेंगे? झारखंड में ये स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और अगर हम इसमें और क्या बात कर सकते हैं, हाँ नहीं इसमें यही बात करें तो काफ़ी है। हुंडरू जलप्रपात। दामोदर की अगर हम बात कर ले साथ ही आपका सोन, महानदी। चलो आगे आते हैं। हीराकुंड बांध उड़ीसा में किस शहर के पास बनाया गया है? हीराकुंड बांध के बारे में आप क्या जानते हैं?
हीराकुंड बाँध के बारे में कोई चार शब्द आपके क्या होंगे? आप बोलेंगे हीराकुंड बाँध जो है वो भारत का सबसे लंबा डैम है, भारत का सबसे लंबा बाँध है दोस्त, भारत का सबसे लंबा बाँध है। और सबसे लंबे बाँध की अगर हम बात कर रहे हैं तो फिर उसकी लंबाई भी आपको पता होनी चाहिए। जहाँ ये वर्ड यूज हो वो आपको पता ही होना चाहिए। 25.8 किलोमीटर है, ठीक है। और यही है हीराकुंड बाँध जिसको 2021 में स्टैटिक जीके का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, रामसर साइट घोषित किया गया। कब रामसर साइट बना ये? 2021 में बना। और ये सबसे लंबा जो है ना साथी, किसका बना हुआ, किस चीज का बना हुआ? सबसे लंबा एक आपका मिट्टी बाँध है, एक सॉइल डैम है। क्या है? एक सॉइल डैम है। स्थित कहाँ पर है ये? स्थित कहाँ पर है ये साथी आपका उड़ीसा के संबलपुर में है। कहाँ पर है? उड़ीसा के संबलपुर में है। और हीराकुंड बाँध किस नदी पर बनाया गया है? क्या बोलेंगे? किस नदी पर है? ये मेरा हर एक साथी से प्रश्न होगा। आप बोलेंगे दोस्त ये हीराकुंड बाँध जो है भैया, हीराकुंड बाँध किस नदी पर है? तो आप बोलेंगे ये महानदी पर है। ऐसे फैक्ट्स आप लिखा करो और सोचा करो, ठीक है, तभी हम अपनी जीएस को बेहतर बनाते हैं। कहां पर है? महानदी पर यह स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात है जो गोवा राज्य में स्थित है? कौन सा वाटरफॉल है जो आपका गोवा में है? कौन सा है? दूध सागर, दुदुमा, गोकक या शिव समुद्रम? शिव समुद्रम तो साथी मैंने कल ही आपको बताया कि कावेरी नदी पर कर्नाटक में है। कहां पर है ये साथी आपका? कावेरी रिवर पर है और कहां पर है? कर्नाटक में है। गोकक बाँध साथी आपका घाट प्रभा नदी पर है। घाट प्रभा किसकी सहायक नदी थी घाट प्रभा, जरा बताएँ। घाट प्रभा पर है और के एन फोर कर्नाटक में है। डुडुमा साथी आपका ये मचकुंड नदी पर है, मचकुंड रिवर पर है और उड़ीसा में है। कहाँ पर है? मचकुंड रिवर पर है और कहाँ पर? उड़ीसा में ये स्थित है। कहाँ पर है? उड़ीसा में ये स्थित है। और दूध सागर साथी आपका जलप्रपात जो है वो गोवा राज्य में है। दूध सागर कहाँ पर है, किस रिवर पर है आपसे पूछे तो आप बोलेंगे मांडवी रिवर पर। मांडवी नदी कहाँ पर बहती है, इसीलिए पूछा जाता है कि गोवा में मांडवी नदी बहती है। गोवा में कौन सी भाषा बोली जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोवा में भाषा कौन सी, नदी और भाषा दोनों इंपॉर्टेंट है। सबसे छोटा राज्य तो गोवा है ही। कितने ऐसे दोस्त हैं जो सबसे छोटे राज्य, जैसे तीन लाख बयालीस हजार किलोमीटर हम राजस्थान का क्षेत्रफल बोल देते हैं कि सबसे बड़ा है, गोवा का क्षेत्रफल कितने दोस्त बता सकते हैं? क्या बोलेंगे? ये आपका कोंकणी है। है ऐसा कोई हमारा वीर या वीरांगना जो बता पाए कि गोवा का क्षेत्रफल क्या है? भैया इसमें वीरांगना की क्या बात है, या तलवार चलाने की बात है इसमें? बहुत बढ़िया, बहुत गजब, बहुत शानदार भैया, सैंतीस सौ दो वर्ग किलोमीटर। भाई तुम कमाल नहीं करके आओगे तो मैं कमाल करके आऊँगा क्या? सैंतीस सौ दो किलोमीटर स्क्वायर ये गोवा का क्षेत्रफल है। इतने शानदार तुम कैसे हो सकते हो, मुझे बताओ जरा, इतने बेहतरीन तुम कैसे हो सकते हो? क्या खाते हो भाई? क्या बोलेंगे आपका? इसी में भैया आपसे पूछे धुआंधार जलप्रपात, क्या बोलेंगे? धुआंधार जो जलप्रपात है वो कहाँ पर है? वो नर्मदा नदी पर है। कहाँ बोलेंगे? नर्मदा नदी पर है, एमपी में। एक साथी आपका चित्रकूट साथी बोलेंगे, चित्रकूट जो जलप्रपात है वो कहाँ पर है आपका, जिसको बोलेंगे इंद्रावती नदी पर है। और इंदर कहाँ पर रहता है भैया? इंदर तो छत के किनारे रहता, छत्तीसगढ़। क्या बोलेंगे? छत्तीसगढ़। यही चित्रकूट है जिसको भारत का नियाग्रा कहते हैं। तो नियाग्रा कोई वाटरफॉल होगा, बताना किस देश में है नियाग्रा वाटरफॉल? नियाग्रा वाटरफॉल किस देश में है? सारे दोस्तों से आंसर चाहिए। कपिल धारा जो वाटरफॉल है वो कहाँ पर है? कपिल धारा भैया नर्मदा नदी पर है, आपका मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में है आपका, ये आपको पता होना चाहिए। बहुत गजब भैया, नियाग्रा जो है वो वेनेजुएला में है। अमर विश्वकर्मा, टिंकल यादव, दोनों मेरे भाई बहन का बहुत गजब उत्तर। क्या बोलेंगे? धुआंधार क्या बोलेंगे? नर्मदा पर। कपिलधारा बोले नर्मदा पर, एमपी में स्थित है। और साथ ही आपका भारत का नियाग्रा चित्रकूट ये कहाँ पर है आपका? ये बोलेंगे इंद्रावती छत्तीसगढ़ पर है। हेलो पूजा, बहुत बढ़िया, इसको उड़ा दो, ऐसा कोई दिखना ही नहीं चाहिए। जो लगे क्लास से अतिरिक्त बात कर रहा है, जब बोल दिया क्लास में उत्तर देने, इसके अलावा कोई हाय हेलो बाय टाटा वाला उसको उड़ा दो तुरंत। सर जी आपकी शादी हो गई क्या? इसको भी उड़ा दो। निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण है? बोलेंगे भैया कौन सा है जो प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट टैक्स का एक उदाहरण है? डायरेक्ट टैक्स कौन सा होता है आपका? राजगामी संपत्ति या फिर इनकम टैक्स, आयकर। बोलेंगे भैया हम आयकर कब देंगे? तुम आयकर जब दोगे जब तुम्हारी आय होगी, और बहुत जल्दी तुम आयकर दोगे और तुम जो टैक्स दोगे उससे भी भारत की सड़कें फिर बनेंगी। और कौन कौन से हैं जी? कॉर्पोरेट टैक्स, निगम कर, क्या बोलते हैं? निगम कर, जिसको कॉर्पोरेट टैक्स हम बोलते हैं। एक साथ ही आपका प्रॉपर्टी टैक्स होता है, संपत्ति कर होता है, संपत्ति कर होता है। एक साथ ही आपका होता है जो आप गिफ्ट देते हैं और जिसको हम गिफ्ट टैक्स भी बोलते हैं, उपहार कर। ये सब कैसे हैं? ये हमारे साथी आपका डायरेक्ट टैक्स है। राजगामी एस किसी भी ऐसे आप दे रहे हैं या कस्टम्स पर सीमा शुल्क या जीएसटी। अभी याद रखें जीएसटी का ऑपरेशन करेंगे किसी दिन, आप बोलेंगे ये सब कैसे टैक्स हैं बाकी के, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट मतलब व्यक्ति पर सीधे तौर से नहीं लगते हैं, लेकिन ये सब क्या है, ये सीधे सीधे देने हैं, ये सीधे सीधे देने हैं। मान के चलिए कि मेरी कमाई अगर, मेरी कमाई अगर 50 करोड़ है तो मुझको सीधे सीधे इनकम टैक्स देना पड़ेगा, वो मुझको सीधे प्रभावित करेगा, ठीक है। और आपका क्या बोलेंगे, जीएसटी क्या है, ये इनडायरेक्ट है, ये अप्रत्यक्ष। कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
अब सच में मत मान लेना, कभी मेरी कमाई मान लो। <laughs> राष्ट्रीय आय लेखांकन में जीवीए का क्या अर्थ है? जीवीए, जीवीए से सीएचएसएल 2023 में बड़ा गजब प्रश्न बना है कि जीवीए को भारत सरकार ने कब अपनाया, भारत सरकार ने कब अपनाया, यहां पर इंपॉर्टेंट बात करेंगे। तो जीवीए क्या है? जर्नल वेस्टिंग एडेड है, जर्नल विजिटेड अकाउंट है, ग्रॉस वैल्यू अकाउंटिंग है या ग्रॉस वैल्यू एडेड है। क्या बोलेंगे? जीवीए होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड। और जीवीए का फॉर्मूला क्या होगा साथी? जीडीपी और साथ में आपका क्या बोलेंगे, उत्पादों पर सब्सिडी, सब्सिडी ऑन प्रोडक्ट्स, उत्पादों पर जो सब्सिडी मिलती है, उत्पादों पर जो सब्सिडी मिलती है उसको जोड़ा जाता है और घटाया जाता है जो प्रोडक्ट्स पर टैक्स लगता है, टैक्सेशन ऑन प्रोडक्ट्स, उत्पादों पर कर, यानी कि उत्पादों पर जो सब्सिडी लगेगी उसको जोड़ा जाएगा और प्रोडक्ट्स पर जो टैक्स मिलेगा उसको घटाया जाएगा। किससे साथी जोड़ा और घटाया जाएगा? जीडीपी से। ये किसकी वैल्यू हो गई? ये जीवीए की वैल्यू हो गई। और जीवीए को भारत सरकार ने कब अपनाया? इसको अपनाया है जीवीए को आपका 2015 में। यही क्वेश्चन है जो सीएचएसएल 2023 में पूछा गया, आपको पता होना चाहिए। आगे आएंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी। अब जीवीए तो आप जान गए साथी, कुछ फुल फॉर्म मुझे बताएंगे, जैसे एनवीए की फुल फॉर्म क्या होगी आप मुझे बताएं। एक साथी जीडीपी, जीडीपी आपका साथी अगर हम बात करें जीडीपी एमपी क्या होगा, एक साथी जीडीपी एफसी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एनवीए जैसे जीवीए हो गया ग्रॉस वैल्यू एडेड, एनवीए क्या होता है? ये नेट वैल्यू एडेड होता है। क्या होता है? Net value, net value added होता है, नेट वैल्यू एडेड होगा आपका दोस्त। जीडीपी होगा आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, क्या होगा? Gross domestic product, gross domestic product होगा। और यहां भी जीडीपी क्या होगा? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होगा। तो भैया फिर आपका क्या बोलेंगे, फिर आपका दोस्त एमपी और एफसी क्या है? ये ये एमपी और एफसी क्या है? एमपी होता है at market price, at market price होता है, ठीक है, क्या बोलेंगे, एट मार्केट प्राइस होगा। और यहां पर एफसी होता है एट फैक्टर कॉस्ट, क्या होता है? एट फैक्टर कॉस्ट होता है, एट फैक्टर कॉस्ट। तो एमपी और एफसी आपको पता होना चाहिए, एमपी और एफसी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे आएंगे, रिजर्व बैंक स्टाफ कॉलेज कहां पर स्थित है? सर जी कंप्यूटर के भी एक दो क्वेश्चन ऐड कीजिए। मैंने आपको साथी बताया था शुरुआत में ही, मैं आपको फिर से बता दूं कि टैग में अंतिम रूप से मैं जोड़ लूंगा, लेकिन जिन दोस्तों को यूपी जीके पढ़नी है, मान के चलिए यूपी जीके, वो हम इसमें शामिल नहीं करते। यूपी जीके के अलावा साथी अगर मैं कंप्यूटर की बात करूं, क्योंकि सीएचएसएल और सीजीएल के लिए आज कंप्यूटर इंपॉर्टेंट है, तो शिवम सर ने पिछली बार भी कंप्यूटर की क्लासेस कराई, बहुत बेनिफिशियल क्लासेस रही। और यूपी जीके के लिए केशपाल सर, आप एग्जाम से पहले भी कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, उसके लिए उतना चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये मेरी एश्योरिटी है कि दोनों सर लोग आपको क्लास कराएंगे और आप वहां पर जो जरूरी चाहिए आपको सिलेक्शन के लिए वो सब आप करके आएंगे, प्रॉमिस टू यू।
रिजर्व बैंक स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? मुंबई में, नई दिल्ली में, कोलकाता में या फिर चेन्नई में होगा? बहुत सारे साथियों का उत्तर ज़्यादातर का मुंबई है। पहले मुंबई को ही कट कर देते हैं, क्योंकि रिजर्व बैंक का स्टाफ कॉलेज पूछ रहा है, हेडक्वार्टर नहीं पूछ रहा है। पहली बात तो ये मैं आपको बता दूं, रिजर्व बैंक का जो स्टाफ कॉलेज है वो चेन्नई में है और साथ ही ये 3 जुलाई उन्नीस को स्थापित हुआ। 3 जुलाई उन्नीस को ये क्या हुआ आपका स्थापित हुआ। अब मैं रिजर्व बैंक का ऑपरेशन थोड़ा सा करना चाहूँगा आप सब लोगों के साथ में। रिजर्व बैंक को हो गया है कोई रोग, उसका कर देते हैं ऑपरेशन। जैसे देखना, रिजर्व बैंक की स्थापना एक्ट मैंने कल बताया आपको, रिजर्व बैंक की जो साथी स्थापना हुई उसका एक्ट कब आया जरा बताते चले। एक्ट भैया 1934 में आया। रिजर्व बैंक की साथी स्थापना कब हुई ये आप मुझे बताएं। तो रिजर्व बैंक की स्थापना की हम डेट बोलेंगे तो आप कहेंगे 1 अप्रैल 1935 को हुई। कौन सा आयोग था जिसने सिफारिश की, कौन सा कमीशन था, तो क्या बोलेंगे कौन सा कमीशन था वो साथी हिल्टन आयोग की सिफारिशों पर। और हिल्टन आयोग की ये सिफारिशें किस वर्ष की थी, तो हिल्टन आयोग 1926 की सिफारिशों पर इसको स्थापित किया गया। मुझे बताओ इसका जो हेडक्वार्टर था 1935 में वो कहाँ पर था? 1935 में जो इसका हेडक्वार्टर था वो साथी आपका कोलकाता था। कहाँ था? कोलकाता था। लेकिन 1937 से हेडक्वार्टर कहाँ पर हो गया? 1937 से 1937 से इसका हेडक्वार्टर हो गया मुंबई, जो आप सब लोग आंसर दे रहे थे। ये रिजर्व बैंक का हेडक्वार्टर है, ठीक है। इसका जो रिजर्व बैंक का साथी लोगो है, जो साइन है, उसमें एक तो बाघ है आपका और साथ में कौन सा है, ताड़ का पेड़ है। कौन सा पेड़ है? ताड़ का पेड़ और आपका टाइगर है। पहले बाघ की जगह क्या होता था? पहले शेर था। इसके लोगों में पहले कौन था? पहले शेर था। जो शुरुआती पूंजी इसमें लगी, क्या बोलेंगे, रिजर्व बैंक की स्थापना में मैं कह सकता हूं कि जो लागत आई वो लागत कितनी थी रिजर्व बैंक की स्थापना में? वो लागत थी आपका पाँच करोड़। क्या बोलेंगे? पाँच करोड़ थी, ठीक है। मैं आपसे पूछूं साथी यहां पर, रिजर्व बैंक के पहले आरबीआई के आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? आरबीआई के पहले जो साथी गवर्नर बने वो कौन थे? तो आप बोलेंगे वो भैया ऑसबोर्न स्मिथ थे। कौन थे? ऑसबोर्न स्मिथ थे आपका, वो पहले गवर्नर थे। लेकिन ये थे 1935 से लेकर के आपका सैंतीस तक। तो भारत आज़ाद हुआ क्या? नहीं जी। तो ये भारतीय भी नहीं है? जी भैया बिल्कुल नहीं है। तो मुझे बताओ आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? आरबीआई के पहले आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर जो भारतीय थे और आरबीआई के गवर्नर बने वो व्यक्ति कौन थे? तो आप क्या बोलेंगे भैया आरबीआई के पहले जो भारतीय गवर्नर थे वो आपके सीडी देशमुख थे। कौन थे? सीडी देशमुख थे, जो 1943 भारत की आज़ादी के बाद तक रहे। मैं आपसे पूछूं दोस्त, आरबीआई का जो नेशनलाइज किया गया आरबीआई को, आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ, आरबीआई का साथी जो राष्ट्रीयकरण हुआ, नेशनलाइज इसको किया गया, तो राष्ट्रीयकरण इसका किस वर्ष हुआ था? तो आप बोलेंगे इसका राष्ट्रीयकरण आपका भैया एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ। मुझे बताओ वर्तमान में गवर्नर कौन है आरबीआई के? वर्तमान में साथी आपका गवर्नर, वर्तमान में गवर्नर कौन है? वो 25वें गवर्नर हैं और उनका नाम है शक्तिकांत। इतना भी याद रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। शक्तिकांत दास है। क्या बोलेंगे? शक्तिकांत दास है। थोड़ा सा ऑपरेशन हो गया आपका, क्या बोलेंगे? शक्तिकांत दास है। रिवीजन हुआ बढ़िया सा। जी भैया आगे आएँगे, ऐसे स्क्रीनशॉट ले लिया करो आप लोग जब मैं साइड होता हूँ, ठीक है ना। आगे आते हैं, क्या बोलेंगे जी? वर्तमान में आरबीआई के कितने डिप्टी गवर्नर हैं? भाई आरबीआई में एक तो गवर्नर होता है साथी, सब लोग जानते हैं, जैसे अभी शक्तिकांत दास हैं। जी हाँ, क्या डिप्टी गवर्नर भी भैया होते हैं? जी भाई साहब, कितने डिप्टी गवर्नर होते हैं ये मेरा आपसे क्वेश्चन है, बताएँगे। तो चार बोले, तीन बोले, दो बोले या पाँच बोले? कई साथियों का उत्तर तीन, लेकिन ज्यादातर का उत्तर चार है। ये मेरे साथी तीन और दो देने वाले पहली बार पढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं बच्चे, जब नहीं जानते तो उत्तर नहीं देना है, हाथ थाम के बैठना है, हौसले को बनाना है और अगली बार उत्तर कितना देना है वो चार देना होगा, ठीक है। कितने होते हैं? चार होते हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ जो मौद्रिक नीति होती है, लिखो दोस्त, मॉनिटरी पॉलिसी के लिए, मॉनिटरी पॉलिसी क्या बोलेंगे, जो आपका मॉनिटरी पॉलिसी होती है, मॉनिटरी पॉलिसी कौन बनाता है, मौद्रिक नीति का निर्माण वो कौन करता है, ठीक है, कौन करता है? मौद्रिक नीति का निर्माण आरबीआई करता है। और इस मौद्रिक नीति के लिए साथी जो समिति होती है, जो कमेटी होती है, उसमें कितने सदस्य होते हैं, ये आपसे मेरा प्रश्न है। उसमें दोस्त याद रख लेना, जो सदस्यों की संख्या है वो छः होती है। और छः कैसे होते हैं? तीन तो आरबीआई से होते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, और तीन आपका केंद्र सरकार से होते हैं। तीन आपका क्या बोलेंगे भैया, वो केंद्र सरकार से होते हैं। तो कितने सदस्य बोलेंगे हमेशा? आरबीआई की जो मौद्रिक नीति समिति होती है उसमें कितने सदस्य होते हैं, क्या बोलेंगे? वो भैया आपके छह सदस्य होते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछूँ, आरबीआई का अगर मैं आपसे पूछ लूँ, केंद्रीय निदेशक मंडल कितने सदस्यों से मिलकर बनता है? केंद्रीय निदेशक जो मंडल होता है आपका, क्या बोलेंगे आपका, वो कितने सदस्यों से बनेगा? जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन होता है इसका, वो 21 सदस्यों से मिलकर बनता है। अब इस 21 सदस्यों को याद रख लेना, एक तो आपका गवर्नर होते हैं, चार साथी आपका डिप्टी गवर्नर होते हैं, जो अभी हमने क्वेश्चन में बात की थी, डिप्टी गवर्नर होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। दो साथी जो होते हैं वो वित्त मंत्रालय से, फाइनेंस मिनिस्ट्री से होते हैं। कहाँ से होते हैं? दो, दो होते हैं आपका वित्त मंत्रालय से, दस होते हैं इसमें साथी नामांकित, किसके द्वारा? केंद्र सरकार द्वारा, यानी ये नॉमिनेटेड होते हैं। कौन इनको नॉमिनेटेड, नॉमिनेटेड करता है? ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। क्या बोलेंगे? सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ये नामांकित होते हैं। और इसमें चार, एक चार दो छः एक सात दस सत्रह। हाँ चार जो होते हैं वो स्थानीय कार्यालय। जो साथी स्थानीय कार्यालय बताएँगे, आरबीआई के कितने स्थानीय कार्यालय हैं तो आप कहेंगे आरबीआई के चार स्थानीय कार्यालय। चार स्थानीय कार्यालय कौन कौन से? एक तो दिल्ली में हो गया, एक साथी आपका मुंबई में हो गया, मुंबई में, एक साथी आपका चेन्नई में हो गया, क्या बोलेंगे? चेन्नई में हो गया, एक दोस्त आपका कोलकाता में हो गया। कहाँ पर हो गया? कोलकाता में। चार स्थायी कार्यालय होते, चार हो गए, ठीक है। तो कितने हो गए आपका? दस चार चौदह, दो सोलह चार बीस और इक्कीस हो गए टोटल। तो ये इक्कीस है। क्या बोलेंगे? एक गवर्नर, चार डिप्टी गवर्नर होंगे भैया, दो फाइनेंस मिनिस्ट्री से होंगे, दो दस सरकार द्वारा अपॉइंट होंगे और चार आपके स्थानीय दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता से चार होंगे। ये आपको पता होना चाहिए। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे आते हैं। वर्तमान में किसे कागजी कर कहा जाता है? पेपर टैक्स कौन सा है? पेपर टैक्स क्या वेल्थ टैक्स जो है, संपत्ति पर जो पैसा दिया जा रहा है, प्रॉपर्टी पर जो पैसा दिया जा रहा है, वो आपका साथी कागजी कर होता है। जी हाँ, ना मात्र के करों को कागजी कर कहा जाता है। गिफ्ट टैक्स जो होता है साथी, ये कागजी कर होता है। तो क्या बोलेंगे भैया, कौन से होते हैं कागजी कर? क्या बोलेंगे? एक और दो दोनों होंगे, एक और दो दोनों ये कागजी कर होते हैं। फ़ारेनहाइट पैमाने पर भाप बिंदु क्या है? फ़ारेनहाइट पर अगर हम भाप बिंदु की बात करें तो वो कितना होगा? भाप कितने डिग्री सेल्सियस पर बनती है साथी? तो आप बोलेंगे भैया 100 डिग्री सेल्सियस पर बनती है। तो इसको फ़ारेनहाइट में बदलना है। मैंने क्या फॉर्मूला बताया जरा बोलें। कभी भी मैं आपसे पूछूँगा आप कहेंगे सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। सी की वैल्यू मैंने आपको दे दी हंड्रेड, तो आप क्या बोलेंगे भैया hundred upon five equals to F minus बत्तीस बटे नौ। पाँच से कटेगा बीस बार, बीस निम्मा एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी में जाकर के क्या बोलेंगे, एक सौ अस्सी में जाकर के बत्तीस जुड़ेंगे तो दोस्त कितना आ जाएगा, एफ की वैल्यू निकल के आ जाएगी दो सौ बारह। और दो सौ बारह क्या है, फॉरेनहाइट में वैल्यू है। दो सौ बारह क्या है, फॉरेनहाइट में वैल्यू है। तो सी का कोई भी मैं आपको माप दे दूँ आप निकाल देंगे। अभी देखना मैं आपको एक माप देने वाला हूं सी की। इफ इफ डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर दिया हुआ है माइनस फोर्टी डिग्री, तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, फटाफट से बताएँगे। एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी अगर सेल्सियस में जोड़ घटाने सब पे आते हैं, गुणा भाग सब पे आते हैं, तभी कंपटीशन का सपना हम देखते हैं। तो सेल्सियस को माइनस चालीस मैंने दे दिया, तो आप बोलेंगे भैया माइनस चालीस बटे पाँच बराबर एफ में मैंने वैल्यू आपसे पूछ ली, कोई भी वैल्यू हो आप दे सकते हैं। तो क्या बोलेंगे भैया आठ हो गया और इधर क्या हो गया आपका बोलेंगे नौ, इधर कितनी बार आपका माइनस का सेवेंटी टू बराबर एफ माइनस का बत्तीस, बत्तीस इधर आके प्लस के हो जाएँगे, आपका सोच क्या हो जाएगा थर्टी टू इक्वल्स टू एफ। तो वैल्यू कितनी आई माइनस का फोर्टी बराबर एफ आया। तो अगर डिग्री सेल्सियस माइनस फोर्टी है तो एफ भी कितना आ रहा है, माइनस फोर्टी आ रहा है। यानी क्वेश्चन यही तो बनता है किस तापमान पर, किस टेम्परेचर पर सेल्सियस, सेल्सियस और फॉरेनहाइट इक्वल्स, यानी कि एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं इक्वल टू ईच अदर तो कितने डिग्री टेम्परेचर होता है वो माइनस फोर्टी डिग्री। तो इसको याद नहीं करना, कैलकुलेशन कर लेनी है, जोड़ घटाने गुणा भाग आप जानते हैं। नहीं जानते हो तो फिर पिटाई होगी। तीन ओम, चार ओम, पाँच ओम और छह ओम के चार प्रतिरोध क्रम से जुड़े हुए हैं। किससे? चार श्रेणी क्रम से। किस क्रम से जुड़े हुए हैं? श्रेणी क्रम से। और श्रेणी क्रम का क्या मतलब होता है? कनेक्टेड इन सीरीज़, सीरीज़ में जुड़े हुए हैं। तो संयुक्त प्रतिरोध क्या हो जाएगा साथी? आपका कंबाइंड रेजिस्टेंस क्या होगा? तो बोलेंगे कंबाइंड रेजिस्टेंस अगर साथी कोई सीरीज़ में जुड़ा हुआ है तो घबराने की बात नहीं, सीधे जोड़ दो, तीन चार पाँच और साथी आपका छः हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह तीन अठारह, तो कॉमन कितना हो जाएगा? अठारह ओम। किसमें? प्रतिरोध अगर जुड़े हुए हैं तो इसीलिए तो कहता कैपिटल आर बराबर जो होता है वो साथी आपका R one R two plus R three, कितने भी प्रतिरोध हों उन सबको जोड़ दो। लेकिन अगर यही समांतर क्रम में जुड़े होते, समांतर क्रम में तब उत्तर क्या होता? फटाफट से सारे साथी बताएँगे। समांतर क्रम में जुड़े होते तो एक बटे आर बराबर होता है एक बटे आर वन एक बटे are to होता है आपका, क्या होता है? प्लस एक बटे आर थ्री होता है, चार प्रतिरोध है तो एक बटे आर फोर हो जाएगा। वैल्यू निकाल के बता दो भैया, तो एक बटे आर की वैल्यू क्या आ जाएगी? एक बटे तीन, एक बटे तीन प्लस एक बटे चार प्लस एक बटे पाँच प्लस एक बटे छः, छः पाँच चार और तीन, क्या बोलेंगे? छः पंजे तीस, छः छः सॉरी छः पंजे तीस आपका तीस दूनी साठ, क्या हो जाएगा? एलसीएम साठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? साठ हो जाएगा। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? बीस आ गया। यहाँ से कितना आ जाएगा? पंद्रह चौके साठ प्लस में आपका बारह पंजे साठ और दस, तो क्या निकल के आया आपका साथी? सत्तावन बटे साठ आया। और सत्तावन बटे साठ को आप क्या कर सकते हैं? बांट सकते हैं। तो इसको अभी तो कुछ लोग सत्तावन बटे साठ ही लिख रहे हैं, अरे इसको सॉल्व नहीं करोगे। उन्नीस बटे उन्नीस बटे बीस, सत्तावन बटे साठ वाला कौन है दिखाओ मुझे। शुभम विश्वकर्मा, गणित ने तुमको यही सिखाया, छोटा करना भाई, अब साइज का करो जो जरूरी है। अब तुम मान के चलो तुम अपनी कमर बत्तीस बत्तीस वेस्ट पहनते हो, अब तुमको छियानवे की कमर में दे दूँ, छियानवे की पैंट तो पहन लोगे क्या? तो पहन लोगे क्या? आप बोलेंगे नहीं भैया बिल्कुल नहीं पहनेंगे। तो उन्नीस बटे आर, ये किसकी वैल्यू आई है? एक बटे आर की वैल्यू आई है। लेकिन आपको रेजिस्टेंस चाहिए, आपको तो आर चाहिए, तो इसको पलटना होगा। बहुत कम साथियों ने लिखा था बीस बटे उन्नीस, और जिन साथियों ने लिखा था बीस बटे उन्नीस, क्योंकि एक बटे आर की वैल्यू है, आर की आएगी बीस बटे उन्नीस, वो सारे शाबाश स्टूडेंट, उन सारे स्टूडेंट्स को शाबाशी बनती है, क्योंकि उनका उत्तर सिर्फ और सिर्फ उसी पर फोकस उनका था। क्या बोलेंगे जी? आपका ऑक्सीकृत पारे का सबसे आम अयस्क कौन सा है जो ज्वालामुखी गतिविधि, उष्ण स्रोत से संबंधित दानेदार परतों या सिराओं में होता है? तो पारे का तो सोचना ही नहीं होता, आपका एच जी एस होता है। क्या होता है? एच जी एस होता है। कोरंडम ये आपका एल्यूमिनियम का होता है, A L two O three.
कोरंडम किसका अयस्क है? तो देखो जैसे इसमें ए एल आ रहा है तो ए एल का मतलब ही क्या है? एल्यूमिनियम है, तो ये एल्यूमिनियम का अयस्क है। एच जी किसका है? पारा। पारे का साथी परमाणु क्रमांक कितना होता है? आप लोगों ने मुझे बताया था भैया 80 होता है। कितना? 80 होता है। एक से तीस तक परमाणु क्रमांक सबको याद है ना? नहीं याद है तो प्रॉमिस लिखो कि भैया कर लेंगे। Atomic number, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, ऐसे करके मेरे इतने याद है जितने मैंने बोले हैं। एक से तीस तक एटॉमिक नंबर आपको याद करने हैं। जी भैया कर लेंगे। डोलोमाइट किसका एक अयस्क है? डोलोमाइट बोलेंगे। डोलोमाइट का फॉर्मूला होता है Mg, मैग्नीशियम कार्बोनेट और आपका कैल्शियम कार्बोनेट को कहते हैं डोलोमाइट। तो ये कैल्शियम का भी अयस्क है और मैग्नीशियम का भी। तो विकल्प में देखिए क्या दिया हुआ है भैया, मैग्नीशियम को दिया हुआ है, तो डोलोमाइट किसका हो जाएगा? मैग्नीशियम का हो जाएगा। एल्यूमिनियम का अभी बताया, एक तो साथी कोरंडम, तुरंत बताएँ क्या फॉर्मूला बताया था, मेमोराइज करें। तो कोरंडम का फॉर्मूला होता है A L two O three होता है। अगर एल्यूमिनियम का एक और अयस्क हम बात करें तो भैया बॉक्साइट होता है, और बॉक्साइट क्या होता है आपका साथी A L two O three into two H two O होता है। क्या होता है? टू एच टू ओ होता है। पोटेशियम की अगर हम बात करते हैं साथी, पोटेशियम की अगर हम बात करते हैं, पोटेशियम अर्थात के, इसमें होता है के एन ओ थ्री, बड़ा इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है साल्ट पीटर का फॉर्मूला क्या है। कॉमन फॉर्मूले ssc बहुत पूछती है, पूछ लेगा साल्ट पीटर का फॉर्मूला क्या है, तो फिर मैं आपसे पूछूँगा चिली साल्ट पीटर का फॉर्मूला क्या है, कौन लोग बता सकते हैं। तो सोडियम का अयस्क है आपका साथी चिली साल्ट पीटर, क्या बोलेंगे? चिली साल्ट पीटर आपका सोडियम का अयस्क है, जिसका फॉर्मूला होता है आपका N A N O three. N O three को ही साल्ट पीटर बोलते हैं, ठीक है। सोडियम का ही साथी आपका बोरेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बोरेक्स अर्थात सुहागा, N A two B four O seven, N A two B four O seven और जल के दस अणु होते हैं, टेन एच टू ओ होता है। N A two B four O seven into ten H two O होता है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, आगे आएँगे। इस तरह हम फॉर्मूलेज पर बढ़ेंगे जो बार बार पूछे जाते हैं। गलगंड नामक निम्न में से किस ग्रंथि की एक बीमारी है जो गले पे होती है? थायराइड ग्रंथि, अग्नाशय, अधिवृक्क, एड्रिनल की है, पीयूष ग्रंथि। मटर के आकार की पीयूष ग्रंथि जिसको हम मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, क्या इसका रोग है? मास्टर ग्लैंड का रोग है? नहीं जी। गलगंड जो है गले का साथी यानी थायराइड का रोग है। किसका? ये थायराइड का रोग है। तो याद रख लेना ये कैसी होती है थायराइड ग्रंथि, इनके आकार भी पूछ लिए जाते हैं, तितली के आकार की। किसके आकार की होती है? तितली के आकार की एक ग्रंथि होती है। ये मुझे ध्यान आया इससे पीयूष ग्रंथि, क्योंकि पीयूष ग्रंथि से एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि ये मटर के आकार की ग्रंथि कौन सी होती है? मटर के आकार की ग्रंथि वो पीयूष ग्रंथि होती है। कौन सी होती है? पीयूष ग्रंथि साथी आपका होती है।
अग्नाशय से इंसुलिन हार्मोन के अपर्याप्त स्राव के कारण होने वाले रोग की पहचान करें। कौन सा है जो आपका क्या होने लगता है, अपर्याप्त स्राव यानी कि इनसफिशिएंट सेक्रेशन होने लगता है आपका किसका, इंसुलिन का। ठीक है, तो भैया उसकी वजह से कौन सा रोग होता है, उसकी वजह से कौन सा रोग होता है बताएँगे। बी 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 कई लोगों का तो बहुत बढ़िया डायबिटीज हो जाता है, मधुमेह हो जाता है। जो इंसुलिन होता है साथी ये अग्नाशय से निकलता है और अग्नाशय में साथी क्या बोलेंगे, बीटा कोशिकाएँ होती हैं। पूछा जाता है बीटा सेल्स होती हैं और बीटा सेल्स भी किससे, लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से। क्या बोलेंगे, लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से, लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से ये आपका क्या बोलेंगे, द्वीपिकाओं से ये निकलता है और किसको कंट्रोल करता है ये आपका इंसुलिन हार्मोन। और इसी के साथ ही अगर ये अनबैलेंस हो जाए तो क्या हो जाता है, मधुमेह हो जाता है। क्या हो जाएगा, मधुमेह तब हो जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। इसीलिए फिर क्या होता है, फिर उसके इंजेक्शन्स लगते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया जी, बहुत शानदार। आगे हाल ही में किसे इंडियन स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में, इंडियन स्टील एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? उदय भाटिया, दीपक मेहता, नवीन जिंदल या एम आर कुमार। कौन नियुक्त हुए हैं भैया? नवीन जिंदल नियुक्त हुए हैं। आपसे पूछे इंडियन स्टील एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? 2014 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। 2014 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। एम आर कुमार की मैं बात करूँ, ये आरबीआई के अभी साथी आरबीआई का गैर कार्यकारी अध्यक्ष इनको बताया गया, बनाया गया है। नॉन एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट इनको बनाया गया है। अभी आरबीआई के क्या बोलेंगे, आरबीआई के गैर कार्यकारी नॉन एग्जीक्यूटिव, नॉन एग्जीक्यूटिव साथी, नॉन एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो कौन बने? एम आर कुमार बने हैं। हाल ही में भारत की पहली बैटरी स्टोरेज गीगा फैक्ट्री कहाँ पर शुरू होगी? पहली गीगा, पहली बैटरी स्टोरेज गीगा फैक्ट्री कहाँ पर शुरू होगी? असम, मणिपुर या जम्मू कश्मीर में? क्या बोलेंगे? जम्मू कश्मीर में शुरू होने जा रही है। और साथ ही जम्मू कश्मीर में साथ ही में क्या बोलेंगे, नॉर्थ इंडिया का, नॉर्थ इंडिया का जो पहला, पहला होम्योपैथिक कॉलेज है वह भी खुलने जा रहा है। नॉर्थ इंडिया का पहला होम्योपैथिक कॉलेज, और वो पहला होम्योपैथिक कॉलेज कौन सा है? वो है साथी आपका क्या बोलेंगे, कहाँ पर खुल रहा है? कठुआ में खुलने जा रहा है, कठुआ जो कि जम्मू और कश्मीर में है। साथ में याद रख लेना, जम्मू कश्मीर में अभी इंडियन एयरफोर्स के द्वारा, इंडियन एयरफोर्स द्वारा एक अभ्यास किया गया, उसका नाम क्या था? ऑपरेशन सर्वशक्ति। क्या नाम था? ऑपरेशन सर्वशक्ति।
ऑपरेशन सर्वशक्ति इंडियन एयरफोर्स द्वारा किया गया। कहां पर? जम्मू और कश्मीर में ही साथी किया गया। कहां पर किया गया? जम्मू कश्मीर में ही किया गया। हाल ही में किसे पेरिस ओलंपिक 2024 का ध्वजवाहक नामित किया गया है कि वो ध्वज फहराएंगे आपका? कहां पर किसको नॉमिनेट किया गया है? नीरज चोपड़ा, दीपक दहिया, शरद कमल या फिर हरमनप्रीत को। तो क्या बोलेंगे भैया? शरद कमल को, शरद कमल को भारत का उन्नीसवा उन्नीसवा फ्लैग बियरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्लैग बियरर, यानी कि आपका क्या बोलेंगे? ध्वजवाहक इनको बोलते हैं, फ्लैग वाहक भी बोल सकते हैं, फ्लैग बियरर भी बोल सकते हैं। तो याद रख लेना, इनको शरद कमल किस खेल से संबंधित है अगर मैं पूछूं आपसे, इनको 2023 में खेल रत्न मिला। साथ ही आपका गेम है इनका, गेम कौन सा खेलते हैं ये? गेम इनका है टेबल टेनिस, टेबल टेनिस। आपको याद होना चाहिए साथी, भारत की तरफ से पहले ध्वजवाहक कौन है? जैसे मैंने बताया ये 19वें ध्वजवाहक बनने जा रहे हैं, तो पहला ध्वजवाहक कौन है भारत की तरफ से? पहला भारतीय, पहला क्या मैं पहली बोलूं तो ज़्यादा सही होगा, पहली भारतीय फ्लैग बियरर कौन बनी थी, ध्वजवाहक कौन बनी थी? तो वो थी आपका 1920 में पूर्णिमा बनर्जी। क्या बोलेंगे? भारतीय दल गया था पांच सदस्यों का, उसको आपका लीड कर रही थी पूर्णिमा बनर्जी। पूर्णिमा बनर्जी 1920 में ध्वजवाहक बनी थी, आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही साथ ही ओलंपिक के लिए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन काम करती है, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। जैसे हम बात करते हैं 23 जून अठारह सौ चौरानवे को आपका अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी, उसको आईओसी बोलते हैं, वो आईओसी है। इंडियन ओलंपिक ओलंपिक एसोसिएशन जिसको हम साथी बोलते हैं आपका क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम आईओए। इसकी मुझे बताओ स्थापना कब हुई थी? भारतीय ओलंपिक संघ इसको हम कहेंगे। मुझे बताओ दोस्त, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी, किस वर्ष में हुई थी, ये जानना चाह रहा हूँ। भारतीय ओलंपिक संघ इसको साथ ही इस्टेब्लिश किया गया था आपका इस्टेब्लिश 1927 में, ठीक है, 1927 में। और इसके जो पहले अध्यक्ष थे, कई बार ssc पूछ चुकी है, इसके पहले अध्यक्ष थे आपका कौन? जे आर डी टाटा, जमशेद रतनजी टाटा थे। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है इसके, क्या बोलेंगे? वर्तमान में साथी इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अध्यक्ष हैं इसके आपके पहली महिला कौन बनी? पहली महिला भी बनी वो आपका, तो बोलेंगे पीटी उषा। क्या बोलेंगे? पीटी उषा। क्या नाम आएगा? पीटी उषा। क्या नाम आएगा? पीटी उषा, प्रवल्ली कांतिटेक परमिल उषा, पीटी उषा पहली महिला अध्यक्ष बनी वर्तमान में, ठीक है। रेवती आपका उत्तर सबसे पहले और सही आया था बच्चों, वेरी गुड।
हाल ही में किसको लोकायुक्त नियुक्त किया गया है? लोकायुक्त बनाया गया है किनको? संजय कुमार जी, लालमल सावमा को, किशोर मकवाना को या इनमें से कोई नहीं? लालमल सावमा को क्या बनाया गया है? हाल ही में लोकायुक्त बनाया गया है, ठीक है, लोकायुक्त। किशोर मकवाना की अगर बात करें, ये आपका national commission for schedule caste के अभी अध्यक्ष बने हैं। एनसीएससी के अध्यक्ष कौन बने हैं? एनसीएससी क्या है? नेशनल कमीशन, लिख देता हूं मैं, नेशनल कमीशन, नेशनल राष्ट्रीय आयोग है साथी आपका, किसके लिए? शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जातियों के लिए, national commission for schedule caste, ठीक है, शेड्यूल कास्ट। ये एनसीएससी के अध्यक्ष हैं किशोर मकवाना और लालमत सावा इनको बनाया गया है आपका क्या अभी में लोकपाल। तो ये साथी हमारे 40 प्रश्न थे। बहुत गजब तैयारी की उम्मीद आपसे रखता हूं और मैं फिर से कहता हूं, मुझे हमेशा उम्मीद उनसे रही है दोस्त जिनके अंदर एक हौसला है, और अगर आप अपने अंदर हौसला पैदा कर सकते हैं तो मेरी उम्मीदें फिर आपसे भी होंगी, ठीक है, मेरी उम्मीदें फिर आपसे भी होंगी। एक वाह करें, कुछ सुनाना चाहूँगा। मैंने कहीं पर पढ़ा, एक स्क्रीनशॉट लिया और खो गया शायद, नहीं है। <clears throat> पर्वतों को छोड़कर बहते हैं वो जिन्हें समुंदर होना होता है। पर्वतों को छोड़कर बहते हैं वो जिन्हें समुंदर होना होता है, जख्म भी उनको बहुत लगते हैं, जख्म भी उनको बहुत लगते हैं जिनको सिकंदर होना होता है। तो साथ ही अगर सिकंदर या दुनिया में अन्य कोई भी क्रिएटर, जब हम तुलना करते हैं या हम किसी भी वॉरियर की, किसी भी योद्धा की, या किसी भी साथी हम ऐसे व्यक्ति की जब चर्चा करते हैं जिसका नाम इस दुनिया में साहस के दम पर छाता है, तो उस नाम को लेने के पीछे अभिप्राय यही होता है कि आप एक ऊर्जा का भंडार अपने अंदर भी रखते होंगे और उसका प्रयोग आप जीवन में आगे जाने के लिए कहेंगे। आज का सुविचार साथ में मैं ये ले भी के आया हूं कि आप जब अच्छा काम करें ना तो दुनिया को नज़रअंदाज कर दें। आपका अच्छा काम, दुनिया आपके अच्छे काम पर क्या टिप्पणी करती है, इसकी उम्मीद बिल्कुल ना करें। मेरा आज का विचार यही था कि ये दुनिया खराब लोगों, अश्लील हरकतों और नाकारा हरकतों पर दुनिया फॉलो करती है। जो फॉलो करने वाले हैं वो उसी माइंडसेट के होते हैं। और आज का ज़माना अच्छी कार्य या अच्छी मदद करने वाली वीडियोज पर भी नकारात्मक टिप्पणी करता है। तो ऐसी होने वाली दुनिया से तुम कुछ अच्छे की उम्मीदें करते हो तो ना करें, बस आप अच्छा करते जाएं और अपने आप को सेटिस्फाई रखें, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको खुद से संतुष्ट होना ज़रूरी है और आपके अच्छे कर्म करना ज़रूरी है, वो सबसे बेहतरीन बात है। ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती। नमस्ते आप सभी को, मिलते हैं कल, इंतजार रहेगा आप सभी का। जय माँ सरस्वती, थैंक यू.